चलो बच्चों, तो अब हमें यहाँ से बाकी हमारा रह गया था मार्केट टारगेटिंग। तो हम यहाँ बच्चों मार्केट टारगेटिंग से उठ-, अ, करना स्टार्ट करेंगे। अब देखो यहाँ से जो टर्मिनोलॉजीज है वो बहुत आसान है, बैंकिंग के टर्मिनोलॉजीज थोड़े बहुत टेक्निकल है, लेकिन वो मैं आपको अच्छे से समझा दूँगा, तो चिंता की बात नहीं है। बाकी यहाँ से मामला बहुत ईजी होने वाला है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बल्कि ये टर्मिनोलॉजीज तो ऐसे हैं जो आप भी खुद एक एक बार पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको एक एक टर्मिनोलॉजी जो है सारा का सारा कवर करवा देता हूँ। देखो सबसे पहले क्या है, मार्केट टारगेटिंग। आप एक चीज बताओ, आप किसी मार्केट में जाओगे तो आप किसी मार्केट में अपना प्रोडक्ट लेकर के जा रहे हो, ठीक है, आप किसी मार्केट में अपना प्रोडक्ट लेकर के गए हो तो आप देखोगे भी तो सही कि आप वहाँ के कस्टमर्स को टारगेट कर भी पा रहे हो कि नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप सीए फाउंडेशन की कोचिंग खोलना चाहते हैं, सीए फाउंडेशन की कोचिंग खोलना चाहते हैं और आप ये खोलना चाहते हैं बदरपुर बॉर्डर पे, बदरपुर बॉर्डर दिल्ली में एक जगह है बदरपुर बॉर्डर, तो ऐसे ही तो खोलोगे नहीं। आप वहाँ गए और आपने आपको एनालाइज किया आपने कि यार यहाँ तो एक भी सीए फाउंडेशन की कोचिंग नहीं है, बच्चे बहुत सारे हैं, यानी यही वो सही जगह है जहाँ मैं अपनी सीए फाउंडेशन की कोचिंग खोल दूँ, जहाँ मैं ज्यादा नंबर ऑफ लोगों को अट्रैक्ट कर सकूँ अपना प्रोडक्ट देने के लिए, अपनी सर्विसेज देने के लिए। तो आप वही मार्केट को टारगेट करोगे जहाँ आपका सामान बिक सकता है। आप उस मार्केट को क्यों टारगेट करोगे जहाँ आपका सामान बिकेगा ही नहीं, ठीक है। अब देखो, market targeting is the process of evaluating each market segment and selecting the most attractive segment to enter with a particular product और प्रोडक्ट लाइन। आपको पाँच न-, जगह नजर आई, आपको बदरपुर नजर आया, आपको लक्ष्मी नगर नजर आया, आपको पटेल नगर नजर आया, आपको शहादरा नजर आया, आपको मयूर विहार नजर आया। हर जगह आपका सीए फाउंडेशन का कोचिंग था सिवाय बदरपुर बॉर्डर के, बॉर्डर के। तो आपने उन पाँच में से किसको टारगेट किया? बदरपुर मो-, बॉर्डर को, ठीक है। अब मार्केटिंग क्या होती है? तो देखो बच्चों, मार्केटिंग एक बहुत ही वाइडर टर्म है, ठीक है। मार्केटिंग जो है एक वाइ-, बहुत ही वाइडर टर्म है। कैसे? प्रोडक्ट को प्रिपेयर करने से लेकर के, सेल कर देने तक ये बीच का जो सारा रास्ता होता है बच्चों, ये सब मार्केटिंग होता है। आप कहोगे सर सेल पे आके मार्केटिंग खत्म हो जाती है। Again the answer is no. Sale के बाद आप आफ्टर सेल सर्विस भी लोगों को प्रोवाइड करते हो, ये भी किसका हिस्सा है? मार्केटिंग का हिस्सा है। तो मतलब मार्केटिंग सब चीज को इंक्लूड करता है बच्चों। मार्केटिंग सेल्स को भी इंक्लूड करेगा, मार्केटिंग प्रमोशन को भी इंक्लूड करेगा, एडवर्टीजमेंट को भी इंक्लूड करेगा, ठीक है, सेल्स को भी इंक्लूड करेगा, प्रमोशन को भी इंक्लूड करेगा, एडवर्टीजमेंट को भी इंक्लूड करेगा, ठीक है, आफ्टर सेल सर्विस को भी इंक्लूड करेगा। तो मार्केटिंग क्या है बच्चों? एक वाइडर कॉन्सेप्ट है। और ये sales, promotion, advertising, after sale service, ये सब कुछ क्या है? ये सिर्फ एक मार्केटिंग का पार्ट है, ठीक है। और ये सब कंबाइन कर दो तो क्या बन जाता है? मार्केटिंग बन जाता है, ठीक है। तो ये तो आपका जनरल मतलब समझा दिया मैंने। अब यहाँ पे पढ़ देता हूं मैं क्या लिखा हुआ है। तो देखिए, marketing is the science and art of exploring, creating and delivering value to satisfy the needs of a target market at a profit, ठीक है। अब जैसे आपने बदरपुर बॉर्डर को टारगेट किया, ठीक है, तो आपने टारगेट मार्केट कर लिया। अब वहां आपने देखा कि वहां की जो जनता है वो बहुत ज्यादा रिच नहीं है, तो बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार जितनी फीस अफोर्ड नहीं कर सकती है। तो आपको लगा कि यहाँ पर दस हजार रुपए फीस के ऊपर कोई नहीं दे पाएगा, लेकिन आपको अब ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी कि आप दस हजार रुपए में भी अपना कोर्स बेच करके प्रॉफिट बना लो। अगर आप लॉस में जा रहे हो तो किस बात की मार्केटिंग कर रहे हो, फिर तो बिना मार्केटिंग के रहो। मार्केटिंग करने का ही क्या मतलब है कि चीप एंड बेस्ट हम सामने वाले को दे सके, ताकि हम ज्यादा जो वाइड एरिया है मार्केट का वो कवर कर सके। तो आपको एक तो उनकी नीड को भी सेटिस्फाई करना है, साथ के साथ आपको प्रॉफिट भी कमाना है, तो आपको दस हजार में ही प्रॉफिट भी कमाना पड़ेगा। तो marketing identifies unfulfilled needs and desire, ठीक है। अब बदरपुर बॉर्डर पे आपको क्या दिखा कि वहां के लोगों की नीड्स क्या है, अनफुलफिल्ड है, डिजायर्स अनफुलफिल्ड है। वो बेचारे बदरपुर से बच्चे लक्ष्मी नगर आ रहे हैं सीए फाउंडेशन की कोचिंग लेने, तो आपने उनकी नीड को समझ लिया। अब आप उनकी नीड पूरी करोगे तो वो आपकी सर्विसेज लेंगे। तो आपने उनकी नीड को जैसे ही सेटिस्फाई करना स्टार्ट किया, वो बस आ गए आपके पास कि हाँ भाई करो हमारी नीड को सेटिस्फाई। तो it defines, measures and quantifies the size of identified market and profit potential. और मार्केट देख के ये भी पता चल जाता है कि इस मार्केट का साइज कितना बड़ा है। जैसे आपने देखा कि नो डाउट बच्चे तो दस हजार ही देंगे, पर दस हजार देने वाले दस हजार बच्चे हैं, दस हजार देने वाले दस हजार बच्चे हैं, मतलब फॉर एग्जाम्पल एक हजार भी हो सकते हैं, पांच सौ भी हो सकते हैं। तो आपने देखा कि चलो फीस कम चार्ज करेंगे, पर अगर हर बच्चे से हजार रुपए का भी प्रॉफिट कमाएंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट, दस लाख का प्रॉफिट हो जाएगा। समझ रहे हैं? तो देखिए, it pinpoints which segment of the company is capable of serving best and it designs and promotes the appropriate product and service. तो ऑब्वियस सी बात है, अब कंपनी देखेगी कि वो बेस्ट है सीए फाउंडेशन का कोर्स देने में, तो उसको प्रमोट करना स्टार्ट कर देगी। अब आइए मार्केटिंग मिक्स क्या होता है। देखो, कोई भी जब प्रोडक्ट लॉन्च किया जाता है तो चार बातें देखी जाती है। आप सबसे पहले अपना प्रोडक्ट देखोगे, ठीक है, फिर आपका प्रोडक्ट का कीमत कितना है, क्या उस कीमत पे आप उस पर्टिकुलर प्लेस पे बेच पाओगे कि नहीं। आपको लगा हाँ बेच सकते हो, तब आप उसको प्रमोट करना शुरू कर दोगे, ठीक है। जैसे भाई एकेएन ने देखा कि उसका प्रोडक्ट क्या है, CA foundation course, CA foundation course. फिर एकेएन ने अपना प्राइस देखा, लेट से सेवनटीन थाउजेंड इसने अपना प्राइस देखा, प्लेस देखा बदरपुर बॉर्डर। अब अगर उन्हें लगा कि बदरपुर बॉर्डर पे सत्रह हजार में बिक सकता है तो ही तो प्रमोशन की जरूरत है। अगर आपको लगा कि सत्रह हजार में बिक ही नहीं सकता, आप चुपचाप वापस आ जाओगे। आपको प्रमोट करके आप अपना पैसा क्यों खराब करोगे। तो किसी भी, जब हम मार्केट को टारगेट करते हैं तो हमें ये चार बातें देखनी ही पड़ती है, इसीलिए इनको शॉर्ट फॉर्म में बच्चों पी फोर कहा जाता है, product, price, place and promotion. ये चारों बातें जब तक एक साथ मैच नहीं करेंगी तब तक आपकी मार्केटिंग कंप्लीट नहीं हो पाएगी, ठीक है। प्रोडक्ट तो अच्छा है पर प्लेस सही नहीं है, प्लेस तो अच्छा है पर प्रोडक्ट सही नहीं है, प्रोडक्ट और प्राइस दोनों अच्छे हैं पर प्लेस नहीं ठीक है, प्लेस प्राइस प्रोडक्ट सब ठीक है पर आप सही से प्रमोट नहीं कर पा रहे हो, लोगों को अपनी बात ही नहीं समझा पा रहे हो, तो फिर आपका सामान नहीं बिकेगा। फिर देखिए मार्केटिंग प्लान क्या होता है। भाई देखो, आप जब भी कोई प्रोडक्ट लॉन्च करते हो तो एक टाइम के लिए तो लॉन्च करते नहीं हो, आप लंबा सोचते हो, छह महीना, एक साल, दो साल का सोचते हो। तो आप जो आज मार्केटिंग के ऊपर इतना सारा पैसा लगा रहे हो तो ऑब्वियसली आप एक प्लान करके लगा रहे हो। ये बताओ बच्चों, टाटा नमक का ऐड देखा है? टाटा सॉल्ट का बहुत पहले टाटा सॉल्ट का ऐड आता था, आज नहीं आता था, आज सॉरी आज नहीं आता है, क्योंकि आज उसको ऐड करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जब उसने प्लान किया मार्केटिंग को तो उसे पता था कि अभी दो साल, चार साल, पांच साल उसे ऐड करना पड़ेगा, लेकिन वो ऐड कर करके नमक को हर घर में पहुंचा देगा कि आने वाले टाइम में उसे पूरी जिंदगी एडवर्टीजमेंट करने की, प्रमोशन करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। Just a second.
है ना बच्चों? तो उसको क्या जरूरत है? तो वही जब भी हम कोई मार्केटिंग करते हैं तो हम एक प्लान करके करते हैं, एक डिटेल्ड स्टेटमेंट जो एनुअली प्रिपेयर किया जाता है जनरली, ठीक है। For how company marketing mix will use to achieve market objective, a plan is usually prepared following a market audit. मतलब मार्केट को समझा जाता है, जाना जाता है और फिर उसके अकॉर्डिंगली प्लान किया जाता है। मास मार्केटिंग क्या होता है बच्चों? जब हम अपने मार्केटिंग के तरीके से एक बहुत बड़ा एरिया कवर करते हैं तो उसको मास मार्केटिंग कर, कहते हैं। जैसे भाई ए के एन की आपको कुछ वीडियोस यूट्यूब पे दिख जाएंगी, तो ये बताओ बच्चों, यूट्यूब तो इंडिया क्या पूरा वर्ल्ड एक्सेस कर सकता है। अमेरिका का, का भी कोई आदमी अगर यूट्यूब पे डाले A K N Kailash Thakur Institute तो आ जाएगा कि नहीं? तो एक दो चार पांच जो लेक्चर डाले जाते हैं वो डेमो लेक्चर जो होते हैं वो क्या दर्शाते हैं कि ये हमारे पढ़ाने का तरीका है। तो ये मास मार्केटिंग है, मतलब आप कुछ ऐसा तरीका अपनाते हो जिससे आप एक बड़ा मार्केट सेगमेंट कवर कर पाते हो, उसको बोलते हैं मास मार्केटिंग। तो वो आप कैसे कर पाओगे? मास मीडिया के थ्रू, जैसे टीवी पर दिखाओ, रेडियो पे सुनाओ, पेपर में छपवाओ, ठीक है। आजकल तो इंटरनेट का जमाना है बच्चों, ठीक है। अब इसके आगे बढ़ते हैं, मर्जर देखो क्या होता है। दो कंपनी, मान लो ये कंपनी ए है, ये है डीएलएफ कंस्ट्रक्शंस, ये है डीएलएफ कंस्ट्रक्शंस, ठीक है, और ये है बी, ये है अलुवालिया कंस्ट्रक्शंस। अब ये दोनों कंस्ट्रक्शन कंपनी अपने आप में बहुत बड़ा मार्केट शेयर कवर करती हैं। तो इन्होंने कहा कि क्यों ना एक काम करे, एक हो जाते हैं, ठीक है, क्यों ना एक काम करे, एक हो जाते हैं और, और बड़ा सेगमेंट कवर करते हैं। अब मान लो कि ये बड़ा सेगमेंट मार्केट शेयर का कवर करते थे, पर कुछ और भी प्लेयर थे, सी डी ई एफ, छोटे छोटे और भी प्लेयर थे। तो इन्होंने कहा कि जब हम तुम दोनों मर्ज हो जाएंगे ना तो ये अपने आप खत्म हो जाएंगे, क्योंकि हमारा मार्केट शेयर और बढ़ जाएगा, ठीक है, हम ज्यादा कस्टमर टारगेट कर पाएंगे तो हम सस्ता सामान भी बेच पाएंगे, तो ये अपने आप खत्म हो जाएंगे। तो मर्जर कर लिया, एक हो गए दोनों कंपनी मिलकर के। When two or more companies come together to expand their business operation, अब ये अपना बिजनेस ऑपरेशन क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं।
मिशन, देखो आप जब भी मार्केटिंग करते हो तो आपका कुछ मिशन होता है। जैसे भाई मोदी जी ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया, मिशन इंडिया फिट। अब इस चीज को लेके मार्केटिंग हो रही है। मोदी जी कह रहे हैं कि हर व्यक्ति को फिट होना चाहिए, फिटनेस बहुत जरूरी है, लेकिन वो ये जानते हैं कि कोई एक ही दिन में तो फिट हो नहीं जाएगा, तो वो एक मिशन दिया। मिशन दिया, मान लो कि 2020 में प्रोग्राम लॉन्च हुआ मिशन इंडिया फिट, और टारगेट करा गया कि 2025 तक भारत का हर एक व्यक्ति फिट हो जाना चाहिए। तो ये एक मिशन है ना जो 5 साल का सेट हो गया। वैसे ही हर ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी, फर्म अपना भी कुछ मिशन सेट करती होगी कि हमें 5 साल में, लेट से आज शुरू हुआ 100 कस्टमर के साथ, ठीक है, आज से 5 साल के बाद ये कस्टमर 100 से बढ़ के कितने हो जाने चाहिए, 500। हम ऐसी मार्केटिंग करेंगे कि आज से 5 साल के बाद ये 100 कस्टमर कहाँ पहुँच जाने चाहिए, 500 पे पहुँच जाने चाहिए। तो ये उस कंपनी का क्या है बच्चों, मिशन है, ठीक है। जैसे आप सीए करने जा रहे हो, आपने कहा हम 5 साल के अंदर फाउंडेशन से फाइनल में पहुँच जाएँगे और बन भी जाएँगे सीए, तो ये आपका मिशन हुआ, ठीक है। The unique purpose of a firm that sets it apart from firms of its type identifies scope of operation including markets, customers, product, distribution, technology in manner that reflect the values and priorities of the firm strategies. आप ऐसा मिशन सेट करोगे जिसमें आपका प्रोडक्ट, डिस्ट्रीब्यूशन, टेक्नोलॉजी सब कुछ एक फ्यूचर शो करे, एक अच्छा ग्रोथ आने वाले टाइम में शो करे। नीश मार्केटिंग देखो क्या होता है, बड़े-बड़े मार्केट में छोटे-छोटे एंट्रांस घुस जाते हैं कुछ अलग सा प्रोडक्ट लेकर के। जैसे भाई आज तक नूडल्स, आज तक नूडल्स रिफाइंड फ्लावर यानी मैदा का ही बिकते आया था, ठीक है, और आज भी लोग चाउमीन हो गया, मैगी हो गया या कोई और नूडल मैदा का ही खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये ज्यादा स्वादिष्ट होता है। लेकिन भाई इसी में बाबा जी ने आटा नूडल लॉन्च कर दिया। अब आटा नूडल लॉन्च किया तो ये रामदेव भी जानते हैं कि आटा नूडल बहुत लोग पसंद नहीं करेंगे, पर फिर भी कुछ कस्टमर तो पसंद करेंगे ही ना। तो बड़ा सा मार्केट क्या था बच्चों, मैदे का, मतलब रिफाइंड फ्लावर के नूडल की इंडस्ट्री एक बड़ी सी इंडस्ट्री थी। उसमें एक नीश यानी एक छोटा सा इंट्रांट घुस गया आटा नूडल के नाम से। ऑल्दो इसका एग्जिस्टेंस नॉन एग्जिस्टेंस बहुत मैटर नहीं करता है, लेकिन ये बस इसी तरह से कंपनी को प्रमोट करने के लिए ऐसा किया जाता है। जैसे मान लो कि नेस्ले बोल रहा है कि हम ठीक है मैदे वाला भी बनाते हैं, लेकिन हम आपके लिए स्पेशली आटा नूडल भी लॉन्च करेंगे, तो इसको नीश मार्केटिंग कहते हैं बच्चों। Refers to the exploitation of comparatively small market segment By business that decide to concentrate their effort. Niche segment exist in nearly all market, जैसे आटा नूडल फॉर हेल्थ कॉन्शियस। तो वैसे कोई हेल्थ कॉन्शियस नहीं है, पर लोगों के दिमाग में एक मैसेज डाला जा रहा है, एक भ्रम पैदा किया जा रहा है कि हम केवल खराब सामान नहीं बनाते हैं, आप डिमांड करके तो देखिए, हम आपके घर घर आटा नूडल पहुंचा देंगे, हमारा प्रोडक्ट आता है आटा नूडल, अगर आपको हेल्दी खाना है आपको खाइए, ठीक है। तो इसको बच्चों बोलते हैं नीश मार्केटिंग। अब देखिए, देखो चार बातें होती हैं, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट। जब भी आप किसी बिजनेस में एंट्री करते हो, आप ये चार चीजें देखते हो। प्रीवियस वीडियोस में भी मैंने इस पे बात की है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, आपकी अपॉर्चुनिटीज क्या है और आपका थ्रेट क्या है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हम किसी प्रोडक्ट को लॉन्च करना चाहते हैं, लेट से हम हेयर ऑयल में आना चाहते हैं, हेयर ऑयल, ठीक है। अब हम जब हेयर ऑयल में आना चाहते हैं तो बहुत सारे ब्रांड हैं, लेकिन आपका हेयर ऑयल हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, ये आपका स्ट्रेंथ है। वीकनेस ये है कि आपका प्रोडक्ट नेचुरल तो है, ठीक है, आपका प्रोडक्ट नेचुरल तो है, लेकिन दूसरे और भी लोग हैं जो नेचुरल बना रहे हैं, तो आप कैसे अपना प्रोडक्ट उनसे बेहतर साबित कर पाओगे, तो वो आपकी वीकनेस बन जाएगा। लेकिन आपका प्रोडक्ट आप कहते हो नहीं, दूसरों का 99% नेचुरल है, किसी का 98% नेचुरल है, किसी का 90% नेचुरल है, मेरा तो जी 100% नेचुरल है, ठीक है। मेरा क्या है, मेरा 100% नेचुरल है। तो जब आप ये कहते हो कि मेरा 100% नेचुरल है, तो ये आपका स्ट्रेंथ है और ये आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है। क्या अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि आप एक बड़ा मार्केट सेगमेंट कवर कर सकते हो। थ्रेट क्या है, जितने भी मार्केट में कॉम्पिटिटर होंगे वो सब आपका थ्रेट है। तो वही उसमें से एक चीज यहाँ पे लिखी हुई है, opportunity. Opportunities are any feature of the external environment. अब देखो बिजनेस इन्वायरमेंट क्या होता है, आपने पढ़ा होगा, बिजनेस इन्वायरमेंट क्या होता है, totality of external factors plus internal factor. तो इंटरनल फैक्टर तो वो होते हैं जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, एक्सटर्नल फैक्टर वो होते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं होते हैं। तो ये जितना भी स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, अपॉर्चुनिटी है, थ्रेट है, ये आप एक्सटर्नली तो देखोगे, इंटरनल देख के क्या करोगे, वो तो आप कंट्रोल कर लोगे। Which create condition that business can exploit to its advantage. If the business is successful in exploiting opportunities, then it will be better placed to achieve its objective. अगर वो अपनी अपॉर्चुनिटीज को समझ जाएगा तो वो दूसरों से आगे निकल जाएगा, दूसरों से बेहतर कर जाएगा।
फिर देखो पर्सनल सेलिंग वेरी इजी बच्चों, घर घर जा करके, ठीक है, हम आपके घर सेल्समैन आ जाते होंगे, डेमो दिखाने के लिए आ जाते होंगे, ये ले लीजिए, ये होता है बच्चों पर्सनल सेलिंग, ठीक है। Oral communication with potential buyer of a product with the intention of making a sale. आप कोई कार खरीदने गए हो, वहाँ डिस्ट्रीब्यूटर आपको कार के बारे में अच्छे से समझा रहा है कि कौन सा कार आपके लिए बेहतर है, तो वो आमने सामने आपसे बात कर रहा है, पर्सनली आपको समझा रहा है, तो ये सब क्या है, पर्सनल सेलिंग है। तो पर्सनल सेलिंग में focus initially on developing a relationship with the potential buyer but will always ultimately end with attempt to close the sale. मतलब बातचीत करके शुरू करेगा, ये बताने की कोशिश करेगा कि कोई नहीं कोई नहीं, देखने में क्या जाता है, लेकिन उसका अल्टीमेट मकसद क्या है कि वो सेल को क्लोज करे। सेल को क्लोज करने का मतलब क्या है, वो प्रोडक्ट को बेच डाले, वो इसीलिए इतनी मेहनत कर रहा है, ठीक है। तो ये हुआ बच्चों पर्सनल सेलिंग। प्रीएम्प्टिव प्राइसिंग क्या होता है, देखो कई बार क्या होता है, जैसे कि आपने ये स्कूल खोल रखा है, ये आपका स्कूल है, ठीक है, और आपने फीस रखी हुई है एक हजार, ठीक। अब आपके सामने एक दूसरा बंदा और स्कूल खोलना चाहता है, अब इसने स्कूल बनवाना स्टार्ट कर दिया। अब आपका स्कूल तो दस साल से चल रहा था, तो आपने बहुत सारा पैसा कमा के रखा है, तो एक आध साल दो साल अपना नुकसान भी करवा लोगे, दो महीना छह महीना तो कुछ बिगड़ने वाला तो है नहीं। आपने क्या किया, अभी इसने स्कूल बनवाया भी नहीं है, आपने फीस सीधे कर दी पांच सौ रुपए। अब ये तो बेचारा नया है, ये जानता है कि ये पांच सौ रुपए की फीस कभी भी रख ही नहीं पाएगा, इतने सारे टीचर रखेगा, स्टाफ रखेगा, इतना सारा पैसा लगा दिया स्कूल बनाने में, ये पांच सौ रुपए की फीस तो रख ही नहीं पाएगा। अब ये बेचारा जो स्कूल बना रहा था ये अपना स्कूल बनाना ही बंद कर देगा। मतलब इसने लो प्राइस करके, भले ही से लॉस हो गया, इसने लो प्राइस करके शॉर्ट टाइम के लिए, जब ये चला जाएगा तो ये वापस हजार क्या बारह सौ कर देगा। शॉर्ट टाइम में लो प्राइस करके इसको डिस्करेज कर दिया और मार्केट से ही बाहर कर दिया, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रीएम्प्टिव प्राइसिंग। अब पढ़ देता हूं मैं आपके लिए। Preemptive pricing is a strategy involve setting low prices in order to discourage और deter potential new entrants to the supplier market. नए जो प्लेयर हैं, इंट्रांस का मतलब है जो नए प्लेयर हैं, उनको आने से आप क्या करते हो बच्चों, डिस्करेज कर देते हो। एक सेकेंड, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। प्राइस क्या होता है भाई? जो आप फाइनल अपने प्रोडक्ट की कीमत रखते हो आपका प्राइस होता है। ठीक है, कि आप उसको कितने रुपए में बेचना चाहते हो। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है? मार्केट चैप्टर में आपने पढ़ा होगा, सेम प्रोडक्ट की अलग-अलग कस्टमर से अलग-अलग कीमत चार्ज करना, मार्केटिंग में आपको पढ़ाया गया होगा। ठीक है, तो price discrimination occurs when firm charges different prices to different group of consumers for an identical good और सर्विस। क्या आपको पढ़ाया गया था बताइए कि क्या इलेक्ट्रिसिटी सेम जो इलेक्ट्रिसिटी है अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग कीमत चार्ज होती है, तो ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन है। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आप सभी बच्चे जानते हैं, मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। प्राइस सेंसिटिविटी क्या होती है भाई? आपने जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड से जो रिजल्ट आता है ना बच्चों, वो प्राइस सेंसिटिविटी होती है। जैसे जब दस परसेंट आपने प्राइस में चेंज किया, आपने दस परसेंट से प्राइस कम किया, लेकिन बीस परसेंट से डिमांड बढ़ गई, तो यानी दस परसेंट एक्स्ट्रा प्राइस सेंसिटिविटी दिख रही है। आपने दस परसेंट से प्राइस बढ़ाया लेकिन डिमांड बीस परसेंट से कम हो गई, तो ये प्राइस सेंसिटिविटी होती है। मतलब आपके प्राइस बदलने से डिमांड में जो चेंज आता है वो उसका क्या होता है बच्चों, प्राइस सेंसिटिविटी बोली जाती है। प्राइस स्कीमिंग क्या होता है? कुछ समय के लिए क्या होता है, हाई प्राइस रखा जाता है शॉर्ट टाइम के लिए, वेयर न्यू इनोवेटिव और much improved product is launched into the market. ठीक है, जैसे कि देखिए वन प्लस ने अपना फोन लॉन्च किया, साथ में इसने मैकलेरन एडिशन भी लॉन्च किया, तो बाकी फोन से महँगा रखा, इसको पचपन हजार का रखा, पर ये शॉर्ट टाइम के लिए है, कुछ समय के लिए है, तो इसको प्राइस स्कीमिंग बोलते हैं। कुछ टाइम के लिए महँगा रखा जाता है, ठीक है, दूसरों से इंप्रूव्ड वर्जन। ठीक है, बोला जाता है कि हमारा जो मैकलेरन एडिशन है वो दूसरों से बेहतर है, इसीलिए महँगा है। ठीक है, अगर आपको खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं, बाकी आप सस्ता वाला लेना चाहते हैं तो वो तो बिक ही रहा है बाजार में, तो इसको प्राइस स्कीमिंग कहते हैं। पब्लिसिटी भी बताने वाली बात है बच्चों, जो भी आप प्रमोशनल एक्टिविटीज वगैरह करते हो, एडवर्टीजमेंट करते हो, सब कुछ करते हो, वो सब क्या होता है, सॉरी एडवर्टीजमेंट नहीं होता है बच्चों, पब्लिसिटी। ठीक है, देखो दो बातें होती हैं, एक पब्लिसिटी होता है और एक एडवर्टीजमेंट होता है। पब्लिसिटी को प्रेस रिलीज भी कहते हैं और ये not paid होता है।
ठीक है, एडवर्टीजमेंट क्या होता है बच्चों? पेड होता है। मूवी में, मूवी को प्रमोट करने के लिए सेलिब्रिटीज कपिल शर्मा के शो पे चले जाते हैं, ठीक है, तो कपिल शर्मा उनसे कोई पैसे थोड़ी ले रहा है, ठीक है, तो ये पब्लिसिटी है। वैसे ही कुछ कंपनीज बच्चों इतनी बड़ी होती हैं कि जब भी वो अपना कोई प्रोडक्ट लॉन्च करती हैं तो वो प्रोडक्ट लॉन्च ही अपने आप में न्यूज बन जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि आईफोन 13 कल को मार्केट में आ जाए तो आईफोन को प्रचार करने की जरूरत ही नहीं है, न्यूज वाले खुद ही छापना शुरू कर देंगे। तो क्या बताओ कि आईफोन वाली कंपनी जो है, एप्पल कंपनी जो है, क्या वो पे कर रही है न्यूज़पेपर को? नहीं। तो ये इतनी बड़ी कंपनी हो गई है कि इनका कोई प्रोडक्ट आना ही अपने आप में एक न्यूज की तरह है। तो इनको एडवर्टीजमेंट की जरूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि इनका क्या हो जाता है, पब्लिसिटी। तो जब पब्लिसिटी होगी तो पेमेंट थोड़ी होगी, वो तो वो अपनी मर्जी से कर रहे हैं। न्यूज़पेपर वाले को जाके थोड़ी बोला है कि तुम हमारे कार को प्रमोट करो, हमारे मोबाइल को प्रमोट करो। तो ध्यान रखिएगा कि देखो, promotional activities design to promote a business product by obtaining media coverage not paid by the business. Media उसको कवर भी करती है, बिजनेसमैन लेकिन उसके पैसे नहीं देता। क्यों? क्योंकि उनका जो प्रोडक्ट है वही अपने आप में न्यूज है। सेल्स प्रमोशन क्या होता है बच्चों? जो भी सेल करने के लिए किया जाता है वो सब सेल्स प्रमोशन होता है। जैसे ये देखो, अभी मैं एक डीओ खरीद के लाया, आज सुबह ही लाया हूं, तो उन्होंने ना उसके साथ एक हैंड सैनिटाइजर मुझे फ्री दिया। उन्होंने बोला कि सर ये ऐसा हैंड सैनिटाइजर है जो हम आपको इस डीओ के साथ फ्री दे रहे हैं। इस हैंड सैनिटाइजर की ये खासियत है कि ये हाथ में रैशेज नहीं होने देगा और कोरोना को भी भगाएगा। हाथ में रैशेज नहीं होने देगा और कोरोना को भी भगाएगा। मैंने कहा अच्छा, अब मैंने खरीद लिया। कुछ समय के बाद ये जब हर व्यक्ति तक पहुंच गया तो अब इसका प्राइस चार्ज होने लगा। तो शुरू में क्या किया, फ्री सैंपल दे करके अट्रैक्ट कर लिया, ठीक है, फ्री सैंपल दे करके अट्रैक्ट कर लिया। जैसे चाय, आज भारत में हर व्यक्ति चाय पीता है, ऑल्दो मैं नहीं पीता हूं, लेकिन लोगों को चाय से अलग ही प्यार है। लेकिन आपको बता दूं कि इंडिया में हमेशा से चाय पीने का शौक नहीं था। क्या किया जाता था कि जब मजदूर वगैरह काम किया करते थे तो थक जाते थे, तो उनको चाय पिला दिया जाता था, तो उनको बहुत सुकून होता था, बहुत रिलैक्स महसूस होता था। धीरे धीरे इसी तरह चाय पिला पिला के उनको आदत लगा दी। जब वो बिना चाय के अब रहने के लायक नहीं रहे, प्राइस चार्ज करना शुरू कर दो। तो सेल करने के लिए आप जो भी करते हैं वो सब क्या होता है, सेल्स प्रमोशन होता है। अब चाहे आप एडवर्टीजमेंट करें, फ्री सैंपल दे, अलग अलग अरेंजमेंट करें, कुछ भी करें, वो सब क्या होता है बच्चों, सेल्स प्रमोशन होता है। जैसे आपको मालूम होगा कि जब जोमैटो वगैरह नए थे, खूब ऑफर देते थे, रेस्टोरेंट से सस्ता खाना पड़ता था जोमैटो से मंगाने पे।
आप जोमेटो से मंगाए तो रेस्टोरेंट के खाने से सस्ता पड़ता था, ये लो भाई। लेकिन आज रेस्टोरेंट के खाने से कई गुना महँगा पड़ रहा है, क्योंकि अब लोगों को जोमेटो की आदत लग गई। उन्होंने शुरू में अपने सेल को प्रमोट करने के लिए खूब डिस्काउंट, बहुत सारे ऑफर दिए, लोगों को आदत लगा दी कि हाँ भाई घर बैठे खाना बनाओ, क्यों खाना मंगाओ, क्यों रेस्टोरेंट जा रहे हो। एक बार बच्चों सेल्स प्रमोशन हिट कर गया तो बस काम हो गया कंपनी का, उसको बार बार अलग से मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, तो देखो sales promotion refer to any activity designed to boost the sale of a product और सर्विस। एडवर्टीजमेंट, पीआर, फ्री सैंपल देना, कैंपेन अरेंज करना। आप देखोगे कि लोग कैंपेन वगैरह अरेंज करते हैं, ठीक है, मोतियाबिंद का कैंपेन लगा दिया किसी आई अस्पताल ने, तो भाई उसने लोगों को बताया कि हम मोतियाबिंद का बहुत अच्छा इलाज करते हैं, अब कल को लोग उसके पास जाएँगे। तो ये सब क्या है, सेल्स प्रमोशन है। शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव क्या होता है, देखो फर्म के दो ऑब्जेक्टिव होते हैं, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म। तो usually one year objective sometimes known as annual objective, they often coincide with long term objective. They usually indicate the speed at which management want to organize to progress. ठीक है, तो शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म क्या बताता है कि अगर उनका शॉर्ट टर्म, अ, अगर है तो वो छो-, मतलब शॉर्ट टर्म के लिए प्रोग्रेस करना चाहते हैं, यानी एक साल से कम के लिए। लॉन्ग टर्म है तो यानी एक साल से ज्यादा के लिए लेकर के चल रहे हैं। स्टेक होल्डर कौन होते हैं बच्चों, जिनका भी पैसा लगा होगा कहीं वो स्टेक होल्डर होंगे। जैसे जितने शेयर होल्डर होते हैं, मान लीजिए कि आप शेयर होल्डर हैं रिलायंस के और आपने रिलायंस के 100 शेयर खरीदे हुए हैं at the rate of 1000 each, तो यानी आपने कितने का शेयर खरीदा हुआ है, 1 लाख का। तो 1 लाख शेयर के आपका दाव पे लग गया 1 लाख रुपया, तो 1 लाख के लिए आप क्या माने जाओगे, रिलायंस के स्टेक होल्डर माने जाओगे। ठीक है, ये स्टेक होल्डर होते हैं। स्ट्रेंथ बच्चों बचा, बता चुका हूं स्वोट एनालिसिस में मैंने आपको स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट चारों बातें बता दी हैं। टारगेट मार्केटिंग ऑलरेडी हो चुका है। टेली मार्केटिंग क्या होता है बच्चों, फोन वगैरह करते हैं ना, आप देखोगे कि सर आप कौन सा सिम यूज करते हैं, आप कहोगे जी एयरटेल यूज करते हैं। वो सामने से ऑफर करते हैं कि एयरटेल क्यों यूज कर रहे हो, जियो यूज करो, इसमें ये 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 प्लान्स हैं। तो वो आपको कॉलिंग करके जब आपको इन्फ्लुएंस करते हैं कि आप उनका सामान ले लें, तो वो क्या है बच्चों, वो टेली मार्केटिंग है। टेलीफोन का इस्तेमाल करके इन्फ्लुएंस करना क्या है बच्चों, टेली मार्केटिंग है।
टेस्ट मार्केटिंग क्या होता है? देखो टेस्ट मार्केटिंग में क्या होता है, जब कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च किया जाता है तो आप उसको डायरेक्टली मार्केट में लॉन्च नहीं करते हो। क्यों? क्योंकि हो सकता है कहीं वो खराब साबित हो जाए। तो आपने क्या किया, सौ लोगों को बुलाया। मान लीजिए कि आपने एक रेसिपी बनाई, आपने अब इस रेसिपी को आप मार्केट में लॉन्च करना चाहते हो, रेस्टोरेंट में लॉन्च करना चाहते हो, लेकिन आपको डर है कि पता नहीं ये लोगों को पसंद आएगा कि नहीं, फालतू में रेस्टोरेंट की बदनामी हो जाएगी कि क्या बेकार चीज बना दी। तो अभी आप उसको एक्चुअली में मार्केट में लॉन्च नहीं कर रहे हो, आप सौ लोगों को बुला रहे हो और उनको अपनी रेसिपी टेस्ट करा रहे हो। फिर वो जैसा फीडबैक देंगे, मान लीजिए 90% पॉजिटिव फीडबैक आ गया, यानी ये बढ़िया प्रोडक्ट है बाजार में। अब 10% तो भाई देखो दुनिया में तो आप कितना भी अच्छा काम करो कुछ लोगों को तो हमेशा समस्या होती है, तो 100% तो कभी भी फीडबैक हो ही नहीं सकता है। 90% आ गया, 70% आ गया, 80% आ गया, ठीक है, तो यानी भाई ये प्रोडक्ट लॉन्च, ये रेसिपी मार्केट में लॉन्च हो सकती है। लेकिन आप लॉन्च करने से पहले क्या करते हो बच्चों, एक बार टेस्ट करते हो। जैसे जब भी मैं आपकी क्लास रिकॉर्ड करता हूं तो एक बार ऑडियो चेक करता हूं, ताकि ऐसा नहीं हो कि मैं दो घंटा डेढ़ घंटा बोलता चला जाऊं और मेरी बात ही आप तक ना पहुंचे, ठीक। तो ये सब टेस्ट मार्केटिंग होता है। तो occur when new product is tested with sample of customer, restricted geographical area to जज कस्टमर का रिएक्शन वगैरह देखा जाता है। जैसे कि अब यहाँ पर आपको हो सकता है ज्योग्राफिकल एरिया में डाउट आ जाए। अब इसका भी एग्जाम्पल आपको समझा देता हूं। आप दिल्ली में साउथ इंडियन फूड बेचते थे, बहुत बिकता था। आपने सोचा कि साउथ में ही जाके क्यों ना बेचूं और बिकेगा, लेकिन आपको डर था कि साउथ में तो बहुत सारे हैं, तो अब मेरा पता नहीं अच्छा वहां के लोगों को लगेगा कि नहीं लगेगा। तो आपने पहले कुछ साउथ इंडियन से अपने प्रोडक्ट को टेस्ट करवाया, उन्होंने कहा बेहतर है, अब जाइए बेचिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आओ थ्रेट भी आपको बता चुका हूं बच्चों। यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन एक अच्छा कॉन्सेप्ट होता है। देखो यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन वो होता है जो ऐसा प्रपोजिशन होता है जो सिर्फ वही सेलर देता है, कोई दूसरा नहीं देता है। जैसे इंदुलेखा का एग्जाम्पल याद कीजिए भाई, ये इकलौता ऐसा हेयर ऑयल है मार्केट में जिसमें इसी के साथ कॉम्ब अटैच्ड है, ऑयल के साथ ही कॉम्ब अटैच्ड है, और हर कॉम्ब में ना यहाँ छेद है ताकि इससे थोड़ा थोड़ा तेल रिलीज हो जाए। तो आप ऐसे करके अपने बालों में क्या कर लेते हो, लगा लेते हो। अब ऐसा ये कंघी वाला जो बेनिफिट है ये दूसरा कोई नहीं देता है। तो ये इंदुलेखा का अपना एक क्या है, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन है, ठीक है। फिर देखिए वीकनेस मैं आपको बता चुका हूं, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी थ्रेट हो चुका है हमारा। अब हम आ जाते हैं मार्केटिंग के बाद अगला है हमारा बैंकिंग टर्मिनोलॉजी। अब एक्सेप्टेंस क्या है भाई, देखो आप जब भी कोई चेक देते हो, कोई डिमांड ड्राफ्ट देते हो, ठीक है, चेक आपने दिया, बैंक ने ले लिया, यानी बैंक की तरफ से क्या आ गया, एक्सेप्टेंस। डिमांड ड्राफ्ट आपने बैंक को दिया, बैंक ने ले लिया, यानी बैंक की तरफ से क्या आ गया, एक्सेप्टेंस। तो एक्सेप्टेंस जैसे ही होता है मतलब सारे टर्म्स एंड कंडीशन को क्या कर दिया गया है, फुलफिल कर दिया गया है, इसीलिए तो एक्सेप्टेंस हो गई। तो जब भी बैंक एक्सेप्ट करता है तो वो किसी भी इंस्ट्रूमेंट को, किसी भी डॉक्यूमेंट को एक्सेप्ट करता है, इसका मतलब वो उसको कह रहा है कि हाँ भाई सारी टर्म्स एंड कंडीशन पूरी हो गई है, हम आपका प्रोडक्ट, आपका सॉरी आपका चेक, डिमांड ड्राफ्ट कुछ भी जो है एक्सेप्ट करते हैं। सिंपल भाषा में बच्चों अप्रूवल दे देना, दैट इज एक्सेप्टेंस। तो देखिए acceptance which is also known as bankers acceptance. अब बैंकर एक्सेप्टेंस क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि इसको बैंकिंग के सेंस में पढ़ रहे हैं। Is signed instrument of acknowledgement that indicates that approval and acceptance of all terms and condition any agreement on behalf of the banker. It is very wide term that is used in context with financial agreement and contract. जैसे आपने कभी बैंक में अगर पैसा कैश लेकर के डिपॉजिट करने गए होंगे, तो जब आप बैंक को डिपॉजिट स्लिप देते हो तो वो डिपॉजिट स्लिप को चेक करता है, पैसे को मैच करता है और एक स्लिप आपको भी देता है, इसके ऊपर एक सील लगा देता है, ठीक है, ऐसे ठप्पा मार देता है। तो वो ये जो उसने आपको दिया है वो बैंक की तरफ से क्या है, एक्सेप्टेंस है। आपने फी जमा करी कहीं पर, उसने रिसीट दिया, तो ये रिसीट अपने आप में क्या है, एक्सेप्टेंस है। एक्सेप्टिंग हाउस, तो भाई देखो अब हम क्योंकि बैंक के टर्मिनोलॉजी में पढ़ रहे हैं तो हमारे यहाँ पे एक्सेप्टिंग हाउस कौन होगा, बैंक होगा, ठीक है। तो इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बैंक एक्सेप्टेंस देता है बैंक। अकाउंट बैलेंस जो आपके अकाउंट में दिख रहा है वो आपका अकाउंट बैलेंस है, ठीक है। अक्रूड इंटरेस्ट वो इंटरेस्ट होता है जिसका ड्यू डेट तो आ गया है पर पे नहीं हुआ है, ठीक है। देखो accrued interest is the interest accumulated on an investment but not yet paid. Often accrued interest is also termed as interest receivable. Some banking book prefer to call it as an interest that is earned but not yet paid. अब मैं इसको आपको आसान भाषा में समझा देता हूं। देखिए भाई, आपने बैंक से लोन ले लिया, किसका, बाइक का। तो बाइक का लोन लिया तो इन्होंने 18% इंटरेस्ट चार्ज कर दिया और बाइक क्या आपका ईएमआई बन गया, let's say 10,000 rupees for 10 months.
यानी टोटल तो एक लाख का बना, टोटल, टोटल जो आपका इंटरेस्ट है बच्चों वो कितने का बन गया, एक लाख का। टोटल जो बैंक कमाने वाला है वो कितने का बन गया, एक लाख का। लेकिन ये एक लाख आप एक ही बार में थोड़ी दे दोगे, आप तो हर महीने दस दस हजार करके दोगे। लेकिन बैंक ने ये कमा लिया है, उसको पता है आप दोगे ही, लेकिन अभी बैंक को मिला नहीं है, मतलब ये इंटरेस्ट अक्रू हो गया है बट अभी पेड नहीं है। Interest is accrued but not yet paid. तो ऐसा इंटरेस्ट होता है बच्चों अक्रूड इंटरेस्ट, ठीक है। बट देखो, accrued interest is the interest accumulated on investment but not yet paid. Often accrued interest is also termed as interest receivable. Some banking book prefer to call it as the interest that is earned but not yet paid. Administered rates क्या होते हैं? देखो एडमिनिस्टर्ड रेट्स वो होते हैं जो मतलब आपस में दो लोग सहमत करके कोई रेट डिसाइड कर ले। जैसे देखो, administ-, administered rates are the rate of interest which can be change contractually by the lender. In some cases these rates can also be changed by the depositor and also the payee. The laws and provision that monitor the concept of administered rate differs in each jurisdiction. अब देखो दिल्ली में जीएसटी मान लो अठारह परसेंट है, लेकिन उड़ीसा में जीएसटी लेट से सोलह परसेंट है। तो ये सब एडमिनिस्टर्ड रेट होता है जो आप नेगोशिएट करके अपना चेंज कर सकते हो, ठीक है। और ये हर जगह सेम नहीं होता है, हर जुरिस्डिक्शन का अपना अलग-अलग होता है। जुरिस्डिक्शन का मतलब है उस particular area. American depository receipt क्या होता है बच्चों? जैसे इंडिया का शेयर मार्केट है तो इंडिया के शेयर मार्केट में कौन है बच्चों? इंडिया के शेयर मार्केट में एनएसडीएल, सीडीएसएल है। वैसे ही अमेरिका में कौन है बच्चों? अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट है, ठीक है। जैसे इंडिया के डिपॉजिटरी थे ना एनएसडीएल, सीडीएसएल, वैसे ही अमेरिका का जो डिपॉजिटरी है बच्चों वो एडीआर है, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया हुआ है कि डिपॉजिटरीज कैसे काम करती हैं स्टॉक मार्केट टर्म्स में। तो American depository receipt also known as ADR are depository receipt which are equal to specific number of share of a company that have been issued in a foreign country, ठीक है। American depository receipt are traded only in the United States of America. Similar mechanism exist for other also. तो जो अदर होते हैं ना बच्चों उनको जीडीआर कहते हैं, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। तो पूरी दुनिया का मिला दीजिए तो जीडीआर होता है, अमेरिका का अकेला एडीआर होता है। तो जब भी आप अगर अमेरिका में कुछ स्पेसिफिक नंबर ऑफ शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको एडीआर में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। बाकी अगर आप दुनिया में किसी दूसरी जगह इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप जीडीआर में इन्वेस्ट करोगे। एन्यूटीज क्या होता है? जो हर एक साल में ड्यू हो जाए वो एन्यूटी होता है।
ठीक है, annuities are contract that guarantee income और return in exchange of huge sum of money that is deposited इधर at the same time और paid with the help of a periodic payment. Some of the common type of deferred, fixed, immediate और वेरिएबल। अब देखो एन्यूटी जनरली वन, वन ईयर का माना जाता है, पर ये जरूरी नहीं कि एक साल का ही हो। जैसे मान लीजिए कि आपने पांच साल के लिए एफडी करा दिया, तो ये आपका एफडी कब मैच्योर होगा? पांच साल के बाद, तो ये पांच साल आपका एन्यूटी कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, तो ज्यादा इसमें टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। ऑटोमेटेड क्लियर, क्लियरिंग हाउस क्या होता है? देखो, आप जब क्या करते हो, एक जगह से जब दूसरी जगह पैसा ट्रांसफर करते हो, ठीक है, तो वो पैसा क्लियर कैसे होता है? उसके लिए अलग-अलग ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस कंपनीज होती हैं जिनका बैंकों के साथ टाई अप होता है। आपका पैसा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में भेजने का काम बैंक नहीं करते हैं, ये यही ऑटोमेटेड क्लियर हाउस करते हैं। ठीक है, तो ये कुछ कंपनीज होती हैं जो कैश ट्रांजैक्शंस को मॉनिटर करती हैं और डेबिट और क्रेडिट करती हैं अगर पैसा एक जगह से दूसरे जगह जाता है। तो ऐसी कंपनीज को क्या कहा जाता है? ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस। ठीक है, तो देखो, an automated clearing house is a nation wide electronic clearing houses that monitors and administer the process of check and fund clearance between banks in an electronic system. अब जैसे कि देखो भीम, फोन पे, गूगल पे, वो सब क्या है? वो बैंक का अपना थोड़ी है, पर वो सब क्या है? ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउसेस की तरह काम कर रहे हैं, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा क्लियर करवा रहे हैं, पहुंचवा रहे हैं। अब ऑटोमेटेड टेलर मशीन क्या होता है बच्चों? जो आप एटीएम मशीन यूज करते हो वही, वही आपका, हम बचपन में थे तो इसको बोलते थे एनी टाइम मनी कार्ड, ठीक है, लेकिन बाद में पता चला कि इसका मतलब होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। ठीक है, तो वो ऑटोमेटेड टेलर मशीन जो है वो भी एक ऑटोमेटिक क्लियरिंग हाउस की तरह काम कर रहा है। ठीक है, कंप्यूटर वगैरह का इस्तेमाल करके आप पैसा का निकाल लेते हैं। बैलेंस ट्रांसफर, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे भेजने को बैलेंस ट्रांसफर कहते हैं। बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट भी कोई बताने की बात है बच्चों, जो आप बैंक की मदद से अपना अकाउंट खोलते हैं वो आपका बैंक अकाउंट होता है। बैंक रेट क्या होता है? देखो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, ठीक है, लोन देता है दूसरे बैंकों को, कमर्शियल बैंकों को, लॉन्ग टर्म के लिए। तो ये जो reserve bank of India long term के लिए कमर्शियल बैंकों को लोन दे रहा है बच्चों, इसको बैंक रेट कहते हैं।
मान लीजिए कि पांच परसेंट पे दे रहा है भाई, कमर्शियल बैंक ने कहा कि हमें कुछ पैसों की जरूरत है दे दो, आरबीआई ने कहा ठीक है दे दूंगा पर पांच परसेंट इंटरेस्ट चार्ज करूंगा, आपने कहा ठीक है, तो ये जो पांच परसेंट इंटरेस्ट चार्ज हुआ बच्चों वो क्या माना जाएगा, बैंक रेट। लेकिन अगर यही बैंक रेट लॉन्ग टर्म ना होके शॉर्ट टर्म हो जाए तो सेम काम है, आरबीआई फिर लोन देगा किसको, कमर्शियल बैंकों को, पर अब ये बैंक रेट ना के क्या कहा जाएगा, रेपो रेट। ठीक है, अब देखो, it is the interest rate at which central bank is discharge of its function as bankers bank lend to the commercial bank. Since this lending may be in the form of discounting or securities placed, it is also called discounted rate. अब आपकी आईसीआई में बैंक रेट को ठीक से इलेबोरेट ही नहीं किया है, पर मैंने आपको बता दिया आपकी आईसीआई के हिसाब से सिंपली एक बैंकिंग टर्मिनोलॉजी है जिसको डिस्काउंटिंग रेट भी कहा जाता है, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि बैंक रेट कैसे काम करता है। बेसिस पॉइंट देखो क्या होता है, जैसे कि भाई है यहाँ पे 6.25 बैंक रेट है, तो ये जो टू, जीरो पॉइंट टू फाइव है बच्चों, ये बेसिस पॉइंट है। एक परसेंट का 100 बेसिस पॉइंट होता है। ठीक है, तो अगर 6% से 7% हो जाए, यानी कि 1% बढ़ गया, यानी 100 बेसिस पॉइंट बढ़ गया, तो यानी कि अगर 6.25 से 6.25 से 6.50 हो गया तो बच्चों 25 से 50 हो गया, यानी 25 बेसिस पॉइंट बढ़ गया। क्यों? क्योंकि 100 बेसिस पॉइंट का 1% होता है। ठीक है, तो देखिए बेसिस पॉइंट क्या है, it is a measure of change in financial parameter such as interest, stock indices, market rate, that is one upon hundred one percent. ठीक है, एक बेसिस पॉइंट तो 100 बेसिस पॉइंट मतलब 1%। बाउंस चेक क्या होता है भाई, आपने, आपको किसी ने 5 लाख का चेक दिया, आप उसके अकाउंट में गए तो 3 ही लाख था, बैंक ने कहा ये चेक ऑनर हो ही नहीं सकता है, तो चेक क्या हो गया बच्चों, बाउंस हो गया। इसको क्या बोलते हैं, बाउंस्ड चेक। मतलब जब अकाउंट में चेक के अमाउंट जितना बैलेंस ना हो तो वो चेक क्या हो जाता है बच्चों, बाउंस हो जाता है। ऐसा नहीं होता है कि 3 लाख पे कर दिया जाएगा, जितना चेक पे अमाउंट लिखा है या तो उतना ही ऑनर होगा, नहीं तो पूरा का पूरा चेक रिजेक्ट हो जाता है। ठीक है, तो bounce cheque is nothing but a ordinary bank cheque that any bank can refuse to encash or pay because the fact that there are no sufficient finances in the bank account of the original drawer or some other valid reason. ठीक है, जिसने भी चेक को ड्रॉ किया मतलब बनाया, उसके खाते में उतना पैसा ही नहीं है जितना उसने क्या किया था, चेक ड्रॉ कर दिया था।
ब्रिज फाइनेंसिंग देखो क्या होता है। ब्रिज, ब्रिज फाइनेंसिंग को आप शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग बोल सकते हो, ध्यान से समझ लो भाई। आपको 100 करोड़ का लोन चाहिए, तो आपने सोचा कि शेयर इशू कर देता हूं, लेकिन आप शेयर इशू करोगे तो 100 करोड़ रुपए आने में अभी कम से कम एक साल लगेगा भाई। अलॉटमेंट होगा, शेयर इशू होगा, एडवर्टीजमेंट होगा, प्रमोशन होगा, ब्रोकरेज होगा, बहुत सारा काम होता है शेयर इशू करने में। ठीक है, आप लोग सीए बनने के बाद यही सब काम तो करोगे, तो भाई शेयर इशू करने में बहुत समय लगता है। तो अब 100 करोड़ रुपए आने में तो टाइम है, 100 करोड़ रुपए आने में तो टाइम है, तो तत्काल मतलब कुछ समय के लिए अगर अभी फिलहाल 10 करोड़ भी मिल जाता तो कम से कम बिजनेस स्टार्ट हो जाता। फिर जब बड़ा अमाउंट आता तो हम ये 10 करोड़ वापस पे कर देंगे शेयर के पैसे से, लेकिन तब तक के लिए काम एटलीस्ट स्टार्ट हो जाए तो कुछ पैसा आ जाना चाहिए। तो आपने नो डाउट 100 करोड़ का शेयर तो इशू कर ही दिया, पर 10 करोड़ का फिलहाल के लिए आपने सोचा कि जल्दी से ना बैंक लोन ही ले लेते हैं, कोई बहुत बड़ा अमाउंट थोड़ी है, 10 करोड़ का ही सही, कम से कम काम तो मेरा स्टार्ट हो जाएगा। तो आपने एक शॉर्ट टर्म फाइनेंस रेज कर लिया, ठीक है, आपने तब तक के लिए आपका काम स्टार्ट हो जाए, आपने एक शॉर्ट टर्म फाइनेंस क्या कर लिया, रेज कर लिया। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आप कहीं पर जॉब करते हैं और आपकी सैलरी है 50,000 रुपए, आपको अचानक से पैसे की जरूरत आ गई, आपने बॉस से सैलरी मांगा, बॉस ने कहा नहीं भाई सैलरी तो मैं तेरे को महीना लगने के बाद ही दूँगा। आपने कहा सर एक काम करो ना, तब तक के लिए मुझे 10,000 ही दे दो। बॉस ने कहा हाँ ये कर सकता हूँ, पूरी सैलरी नहीं दूँगा, 10,000 चाहिए तो बता। तो आपने कहा 10,000 दे दोगे ना तो मेरा काम एटलीस्ट हो जाएगा, बाकी मैं 50 तो बाद में ले ही लूँगा। तो ये आपने क्या करवा लिया, एक शॉर्ट टर्म फाइनेंस अपना रेस करवा लिया ताकि आपका काम स्टार्ट हो जाए। ठीक है, इसको बोलते हैं ब्रिज फाइनेंसिंग। तो देखो bridge financing also known as gap financing. Bridge financing is a loan where the time and cash flow between short term loan and long term loan is fulfilled. ठीक है भाई, 100 करोड़ और 10 करोड़ इसके बीच का गैप ये 10 करोड़ फुलफिल करेगा ना। तो bridge financing begin at the end of the time period of the first loan and it with the start of the time period of the second loan. ठीक है, अब जैसे ही आपको सेकेंड लोन मिलेगा तो पिछला लोन आप क्या करोगे, चुका दोगे, thereby bridging the gap between two loans. It is also known as gap financing. तो आप ब्रिज फाइनेंसिंग कह लो या गैप फाइनेंसिंग कर लो, एक ही बात है।
कैप क्या होता है? देखो कैप का मतलब कुछ नहीं होता है बच्चों, लिमिट होता है, ठीक है। जैसे भाई आपने मॉर्टगेज का मतलब मैंने आपको सिखाया था, मॉर्टगेज का मतलब क्या होता है, जब आप कुछ गिरवी रखते हो तो उसको मॉर्टगेज कहते हैं। तो भाई सामने वाले बंदे को आपने कहा कि देखो दस परसेंट से ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दूँगा मैं, चाहे तुम्हारा मॉर्टगेज कितने भी अमाउंट का हो, मैं दस परसेंट से ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दूँगा। तो आपने इंटरेस्ट के ऊपर क्या लगा दिया, एक कैप लगा दिया, आपने फिक्स करवा दिया कि भाई ये नहीं बदलेगा। कैशियर चेक बच्चों बैंकर चेक होता है, जो भी बैंक अपने नाम पे चेक ड्रॉ करता है वो क्या होता है बच्चों, कैशियर चेक होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि आपकी कंपनी है, ध्यान से समझना, अब आपकी ये जो कंपनी है, ये आपकी कंपनी है एबीसी लिमिटेड, ठीक, और आप डील करना चाहते हो एक्स वाई जेड लिमिटेड के साथ। कितने की डील है, दस करोड़ रुपए की डील है, लेकिन ये एक्स वाई जेड आप पे भरोसा नहीं कर पा रहा है कि कहीं आपने इसको दस करोड़ का सामान दिया, ये लेके भाग गया तो, ठीक है, आपने इसको दस करोड़ का सामान दे दिया, ये लेके भाग गया तो, तो ये कहता है क्यों चिंता करते हो, मेरा बैंक है एसबीआई, मैं भाग जाऊँगा ना, मेरा बैंक थोड़ी भागेगा, मैं उससे गारंटी दिलवा देता हूँ, वो तुमको अपने नाम से चेक ड्रॉ करके देगा। तो जब एसबीआई खुद अपने नाम से चेक ड्रॉ करके देगा बच्चों, तो बताओ टेंशन खत्म हो गई कि नहीं? कंपनी भाग जाएगी, कंपनी का पैसा खत्म हो जाएगा, बैंक का तो होगा नहीं, ठीक है। तो ये एक तरह का भरोसा जीतने के लिए ऐसा होता है, ये ज्यादातर फॉरेन ट्रेड में होता है। जैसे मान लो ये कंपनी इंडिया की है, ये कंपनी अमेरिका की है, अब अमेरिकन कंपनी इंडिया वाली कंपनी पे भरोसा नहीं करवा पा रही है, तो ये बैंक बीच में आ जाएगा भरोसा दिलाने के लिए कि वो नहीं देगा तो हम आपको पैसे देंगे, अपने नाम से आपको चेक इशू कर देंगे। तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, बैंकर्स चेक बच्चों बोला जाता है, या कैशियर्स चेक इसको बोला जाता है। कैश रिजर्व क्या होता है? कैश रिजर्व वो है जो टोटल अमाउंट कैश है आपके बैंक अकाउंट में प्रेजेंट है, जिसको कभी भी आप विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, वो आपका कैश रिजर्व है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट देखो क्या होता है। Certificate deposit is a certificate of saving deposit that promises the depositor the sum back along with the appropriate interest. तो देखो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट में कैसे काम करता है? मान लो कि आपको पैसे की जरूरत है, आप कोई कंपनी और आपको पैसे की जरूरत है, ठीक है, तो आपने क्या किया, सौ रुपए का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट लोगों को नब्बे रुपए में दे दिया। सौ रुपए का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आपने कितने में दे दिया बच्चों? नब्बे रुपए में दे दिया। लेकिन जब इन्होंने सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आपको वापस किया तो आपने इनको सौ रुपए लौटाए। इन्होंने आपसे नब्बे में खरीदा, पर जब इन्होंने लौटाया तो आपने इनको क्या किया, सौ रुपए लौटाया। तो इससे क्या हुआ, इनको दस रुपए का फायदा हो गया। ये सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होता है। शॉर्ट टर्म लोन वगैरह रेस करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। चेक एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो सकता है, एक नाम से दूसरे नाम पे ड्रॉ हो सकता है, वही चेक होता है। क्लियरिंग हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि एक खाते से दूसरे खाते में जो पैसा पहुंचाना होता है उसको क्लियरिंग कहते हैं। क्लियरिंग हाउस आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। कंपाउंड इंटरेस्ट देखो, एक सिंपल इंटरेस्ट होता है और एक कंपाउंड इंटरेस्ट होता है। कंपाउंड इंटरेस्ट कंपाउंडेड होता है, मतलब आपने एक लाख का लोन लिया, ठीक है, तो आपने इसमें दस हजार अगर चुका दिया है तो अगला इंटरेस्ट आपका किसमें लगना चाहिए, नब्बे हजार पे, ठीक है। तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट हुआ। लेकिन सिंपल इंटरेस्ट क्या है बच्चों, मान लो कि फिक्स कर दिया है हजार रुपया या दस परसेंट फिक्स कर दिया है, तो अमाउंट घटते जाएगा पर इंटरेस्ट का अमाउंट उतना ही आएगा। तो ऐसा इंटरेस्ट प्रैक्टिकली आज कोई नहीं फॉलो करता है, सभी लोग कंपाउंड इंटरेस्ट फॉलो करते हैं, ठीक है। वही अगर आप पे नहीं करोगे तो ये उल्टा बढ़ भी जाएगा। अगर मान लीजिए आपने ये दस हजार पे नहीं किया तो अब आपका इंटरेस्ट एक लाख पे थोड़ी आएगा, अब आपका इंटरेस्ट एक लाख दस हजार पे आएगा। तो इसको कंपाउंडिंग ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं आप। ये तो बेसिक बातें हैं, आपने मैथ्स में पढ़ा ही होगा। डेबिट कार्ड क्या होता है, जो आप डिजिटल कार्ड यूज करते हो पैसे को ट्रांसफर करने के लिए, ट्रांजैक्शन करने के लिए, वो डेबिट कार्ड होता है। डिपॉजिट स्लिप क्या होता है, आप अकाउंट में जब पैसा जमा करते हो, ठीक है, तो आपको सामने वाला जो बैंक होता है वो आपको एक डिपॉजिट स्लिप देता है। उस स्लिप में ही तो आप सारा अमाउंट डाल करके पैसा जमा करते हो, उसको डिपॉजिट स्लिप कहेंगे। अब देखिए कितने आसान आसान टर्म्स हैं, कहाँ दम रह गया इस चैप्टर में। बस ये बहुत सारे हैं तो बच्चे खुद से पढ़ना पसंद नहीं करते हैं, बोर हो जाते हैं, तो हमने कहा हम ही पढ़ा देते हैं भाई आपको। डिपॉजिटर कौन है, जो जमा करे पैसा वो डिपॉजिटर होता है। डेट सेटलमेंट क्या होता है बच्चों, जो पैसा बाकी था वो चुका दिया यानी डेट सेटल हो गया, ठीक है भाई। देखो डेट सेटलमेंट क्या है, is a procedure where a person in debt negotiate the price with the lender of a loan in order to reduce the installment and rate of repayment and ensure a fast and guaranteed repayment. अब देखिए मैं इसका आपको एक एग्जांपल दे देता हूं। जैसे कि स्टूडेंट लोन लिया आपने, पाँच लाख का। बीटेक कर रहे थे, बीटेक कर रहे थे, लेकिन जॉब नहीं लगी। अब पाँच लाख का लोन है सर पे, बैंक ने आपके ऊपर सूट फ़ाइल कर दिया कि मेरा पैसा नहीं चुका रहा है, मेरा इंटरेस्ट नहीं चुका रहा है। तो ये बैंकों के जो केस होते हैं बच्चों, कोर्ट में नहीं जाते हैं, वो डीआरटी में जाते हैं, डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल में जाते हैं। केस डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल में गया तो जज साहब ने कहा, जैसे कोर्ट का जज होता है वैसे डीआरटी का भी जज होता है। जज साहब ने कहा क्यों भाई, क्यों नहीं पैसे दे रहे हो? तो भाई बीटेक वाले बंदे ने कहा, आपने कहा कि देखिए सर, मैंने बीटेक की पढ़ाई भी अच्छे से की थी, आप मेरे मार्क्स देख लो, मेरे मार्क्स भी बढ़िया हैं, मैं प्लेसमेंट में भी बैठा था, पर कोई कंपनी लेने ही नहीं आई, तो मैं कहाँ से चुकाऊं? बैंक वो डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल देखता है कि बात तो सही कह रहा है, बात तो बंदा सही कह रहा है। तो बैंक बोलता है एक काम करो, तुम इंटरेस्ट रहने दो, तुम सिर्फ ये पाँच लाख रुपए लौटा दो, जो तुम्हारे ऊपर इंटरेस्ट दो लाख लग गया था एक्स्ट्रा, मतलब तुमको सात लाख देने थे, तुम सात लाख मत दो, तुम ये पाँच लाख का ना प्रिंसिपल अमाउंट ही लौटा दो, ठीक है। तो ये भी डेट सेटलमेंट हुआ। या ऐसा बोला बैंक ने कि देखो तुम्हारा इंटरेस्ट दस हजार महीना बनता है, तुम दस हजार महीना मत दो, तुम पांच हजार महीना ही दो, छोटी मोटी नौकरी करते हो तो तुम पांच हजार महीना ही इंटरेस्ट दो। तो इंस्टॉलमेंट वगैरह अमाउंट वगैरह क्या करवा लिया, रिड्यूस करवा लिया आपने डेट सेटलमेंट करके। तो डेट सेटलमेंट क्या है? Is a procedure where a person in debt, जो कर्जे में वो नेगोशिएट करता है और अपने इंस्टॉलमेंट को, रेट ऑफ रिपेमेंट को क्या करवा लेता है, कम करवा लेता है। और जब आप उसको पैसा दे देते हो तो उसको डेट रीपेमेंट बोलते हैं, ठीक है। तो आप जब इंटरेस्ट के साथ अपना पैसा चुका देते हो, ठीक है, तो इसे डेट रीपेमेंट कहते हैं। डेट रिकवरी, जो पैसा आपका डूब सकता था, ठीक है, आपने उसको किसी तरह से क्या किया, रिकवर करवा लिया। तो बताओ डेट सेटलमेंट करने का मकसद क्या होता होगा कि भाई ऐसे तो ये बंदा कुछ भी पैसा नहीं देगा, इसके पास तो जॉब ही नहीं है, तो मेरा पांच लाख भी जाएगा, दो लाख इंटरेस्ट भी जाएगा, पर अगर सेटलमेंट कर लूंगा तो कम से कम मेरा पांच लाख तो रिकवर हो जाएगा। तो आपने क्या किया बच्चों, अपने डेट की रिकवरी की किसके मदद से, डेट सेटलमेंट से। तो debt recovery is the process that is initiated by the banks and lending institution by various procedures like debt settlement और सेलिंग ऑफ कोलेटरल। कोलेटरल मतलब भी वही है जो आपने दाव वगैरह पे रखा है। आप जैसे कि मान लीजिए कि सामने वाला कैश नहीं दे रहा है तो आप उसके जमीन के पेपर अटैच करवा लोगे, आप उसका घर अटैच करवा लोगे अपना पैसा रिकवर करवाने के लिए, ठीक है। ई कैश भाई पेटीएम, एयरटेल मनी, मोबीक्विक, ये सब क्या है बच्चों, ई कैश है, डिजिटल कैश। आप इंटरनेट बैंकिंग वगैरह यूज करते हो फंड का ट्रांसफर करने के लिए, पेटीएम का यूज करते हो, भीम का यूज करते हो, फोन पे, गूगल पे, ये सब क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कैश ही तो ट्रांसफर हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह।
अर्ली विड्रॉल पेनाल्टी क्या होता है बच्चों? देखो आपने क्या किया, बैंक में फिक्स डिपॉजिट कराया पाँच लाख रुपए का। बैंक ने बोला पाँच साल के बाद जब तुम ये पैसा निकालोगे तो हम तुमको पाँच लाख नहीं साढ़े पाँच लाख देंगे। आपने कहा बड़ी अच्छी बात है, लेकिन आपको सडनली इमरजेंसी आ गई। सडनली क्या आ गई, इमरजेंसी आ गई। आपने कहा नहीं यार मेरे पाँच लाख लौटा दो, और ये आपने तीन साल में ही बोल दिया। तो अब ये पचास हजार तो भूल ही जाओ बच्चों, उल्टा बैंक आएगा ठीक है हम आपका पैसा तो आपको लौटा देंगे, लेकिन हम पाँच लाख नहीं लौटाएँगे, साढ़े चार लाख लौटाएँगे। आपने कहा कोई बात नहीं, बहुत ज्यादा जरूरत है पैसे की, लौटा दो। तो आपने पाँच साल से पहले ही विड्रॉ करवा लिया, तो जो आपका पचास हजार क्या हो गया, पेनाल्टी लग गया। तो जब आप एक फिक्स टाइम पीरियड से पहले पैसा विड्रॉ करवा लेते हो तो उसको क्या बोलते हैं बच्चों, अर्ली विड्रॉल पेनाल्टी। देखिए an early withdrawal penalty basically a penalty that is levied. Levied का मतलब होता है इंपोज करना, लगाना, by bank because of an early withdrawal of fixed investment by an investor. There can be several types of early withdrawal penalties like forfeiting the promised interest. ठीक है, जो आपने इंटरेस्ट प्रॉमिस किया था वो आप नहीं दे रहे हो, तो भाई वो फॉरफिट कर लेंगे, मतलब जब्त करके अपने पास रख लेंगे। अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट क्या होता है? देखो अर्नेस्ट मनी सुनते होगे, वो बोलते हैं ना बैना दे देना। <laughs> पता नहीं आप लोग इस वर्ड को जानते हो कि नहीं। जैसे कि आप जाते हो, आपको कहीं पर आपको कोई फर्नीचर पसंद आ गया, आपने बोला इसी डिजाइन का फर्नीचर बना दो, तो उसने बोला जी एक लाख रुपया लगेगा, बना करके दे दूँगा। आपने कहा ठीक है बना दो। तो उसने कहा कुछ तब तक के लिए कुछ पैसे देकर दे दीजिए ना, ताकि हमें भरोसा हो जाए कि हम कल को बना देंगे तो आप ये फर्नीचर लेने जरूर आएँगे। नहीं तो पता चला बोल करके चला गया, आपने एक लाख का फर्नीचर बना दिया और लेने ही नहीं आया, लेकिन वो दस हजार दे के गया है, तो यानी वो लेने जरूर आएगा, नहीं तो उसका दस हजार रुपया क्या होगा, डूब जाएगा। तो इसको अर्नेस्ट मनी बोलते हैं बच्चों, टोकन मनी भी बोलते हैं, यही वर्ड मैं भूल रहा था। अर्नेस्ट मनी बोल लीजिए या टोकन मनी, मतलब तब तक के लिए कुछ पैसे दे दो, फाइनल अमाउंट बाद में दे देना। तो an earnest money deposit is made by the buyer to the potential seller of a real estate in the initial stages of negotiation और परचेज। जैसे भाई आप घर, घर की बुकिंग कराने गए थे, तो एक करोड़ का घर था, तो उसने कहा कम से कम दस लाख रुपए दे के आप क्या करवा सकते हो, इस घर को बुक करवा सकते हो। अब जब घर बन जाएगा, बन के तैयार हो जाएगा, जब आपको अलॉट करेंगे घर, तो आप पूरे पैसे दे देना, लेकिन तब तक कुछ तो दो।
एक्सपायरेशन डेट क्या होता है भाई? देखो चेक नॉर्मली तीन महीने के लिए वैलिड होता है। अगर आज ड्रॉ हुआ तो आज से कितने महीने के लिए वैलिड होगा वो? तीन महीना। तीन महीने के बाद वो क्या हो जाएगा? एक्सपायर। ठीक है, वो चेक की एक्सपायरेशन डेट हो जाएगी। एजुकेशन लोन जो एजुकेशन के लिए लिया जाए वो एजुकेशन लोन लिया जाता है। पर एजुकेशन लोन की खासियत क्या होती है? ये दूसरे लोनों से सस्ता होता है, इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम रखने की कोशिश की जाती है। तो चलो ये भी पढ़ देता हूँ। An education loan also known as student loan is specifically meant to provide for borrower expenditure toward education. In the majority of countries, educational loans tend to have low rate of interest. The period of repayment also start after the completion of the period of loan. मतलब आप अभी पांच साल पढ़ो, पांच लाख ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लो, पांच साल के बाद आप इंटरेस्ट चुकाना, प्रिंसिपल चुकाना, और वो भी इंटरेस्ट बड़ा कम होगा, चिंता मत करो। वो एजुकेशन लोन होता है बच्चों। गारंटर कौन होता है भाई? आप बैंक में गए पैसे लेने, बैंक ने कहा कोई गारंटर दो, आपने कहा देखिए मिस्टर ए हैं जो आपके यहाँ बहुत दिन से अकाउंट खुलवाए हुए हैं, आपके एक ट्रस्टेड कस्टमर है, ये मेरी गारंटी लेते हैं। तो गारंटर क्या गारंटी देगा कि अगर ये बंदा पैसे नहीं देता है तो मैं दे दूंगा, इसको गारंटी कहते हैं। तो गारंटर का मेन काम क्या है बच्चों? एक ट्रस्ट क्रिएट कर रहा है या फिर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ले रहा है कि अगर आपका नुकसान हुआ तो आप मुझसे लेना। ठीक है, जैसे मैं आपको एक, एक एग्जांपल दे देता हूं। अभी ऊपर एक लड़का रहता है, वो स्टूडेंट था मेरा, तो उसने बोला सर मुझे रूम दिलवा दो, मैंने उसे रूम दिलवा दिया, लेकिन इस वक्त वो गांव चला गया है और वो वहां से पैसे भेज नहीं पा रहा है क्योंकि बैंक वगैरह खुल ही नहीं रहे हैं। तो भाई मकान मालिक ने मुझसे दो बार चार बार पूछा, मैंने कहा कोई बात नहीं है, आप भरोसा रखिए, अगर वो नहीं देगा तो मैं दे दूंगा। तो मैंने एक उनके मन में विश्वास जगा दिया क्योंकि वो मुझ पर भरोसा करते हैं, तो अगर वो कल को नहीं पे करेगा तो मैं पे करूंगा। तो मैंने क्या दे दी बच्चों? गारंटी दे दी। इंस्टॉलमेंट कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? देखो आप जब कोई सामान इंस्टॉलमेंट में खरीदते हो, जितना भी आप ईएमआई पे फोन उठाते हो, वो आपका कंपनी के साथ क्या हो रहा है, एक इंस्टॉलमेंट कॉन्ट्रैक्ट ही तो हो रहा है कि हम सारा पैसा एक बार में नहीं देंगे, इंस्टॉलमेंट में देंगे थोड़ा थोड़ा करके। ठीक है, तो a installment contract is a contract where the borrower who is also the purchaser pays a series of installment that include the interest rate, principal amount, blah blah blah. Interest, interest rate क्या होता है भाई? जब भी आप कोई कर्ज लेते हो, कोई लोन लेते हो, कोई डेट लेते हो, जो आप उस पर इंटरेस्ट देते हो वो इंटरेस्ट रेट होता है। तो इंटरेस्ट इज अ चार्ज, ध्यान रखना चार्ज, दैट इज, ये एग्जाम में क्वेश्चन रहता है कि इंटरेस्ट क्या है, तो इंटरेस्ट को कहिएगा इंटरेस्ट एक चार्ज है जो इंपोज होता है, that is paid by any borrower. जैसे मान लीजिए छह परसेंट इंटरेस्ट है, तो इस छह परसेंट इंटरेस्ट को आप क्या कहोगे कि छह परसेंट इंटरेस्ट आप चार्ज कर रहे हो। टर्म यूज होता है कि नहीं कि आप छह परसेंट इंटरेस्ट क्या कर रहे हो, चार्ज कर रहे हो, इसीलिए यूज होता है क्योंकि इंटरेस्ट को क्या कहा जाता है, इंटरेस्ट एक तरह का चार्ज है।
Paid by borrower or debtor for the use of money which is calculated on the basis of the rate of interest, time period, debt and the principal amount was borrowed. Interest is sometime also titled as cost of credit. ठीक है, क्रेडिट लेने का कॉस्ट। आपने दस हजार लिया, आपको इस पे दो हजार का इंटरेस्ट देना पड़ गया, तो अब बारह हजार यानी दो हजार आपको तो दस हजार का लोन ही लेने में चला गया। तो ये इंटरेस्ट रेट आपका क्या है, कॉस्ट ऑफ क्रेडिट है। तो interest rate is a percentage of principal amount that is paid and interest for the use of money. आप उसको अपना पैसा इस्तेमाल करने के लिए भाई वो पैसा अलग से और चार्ज कर लेते हो। इंटरनेट बैंकिंग क्या होता है? Banking through internet is internet banking. ठीक है, <laughs> इसमें क्या पढ़ना है? तो the internet banking system where customer can conduct their transaction through the internet. ठीक है, इस तरह के बैंकिंग को ई बैंकिंग भी कहते हैं। लेटर ऑफ क्रेडिट क्या होता है? लेटर ऑफ क्रेडिट बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है बच्चों। देखो लेटर ऑफ क्रेडिट आपको आसानी से अगर मैं समझाऊं, पहले देखो, देखो a document issued by a bank on behalf of the buyer or the importer stating its commitment to pay third party seller the exporter a specific amount the purchase of goods by the customer who is the buyer. The seller has to meet the condition given the document and submit the relevant document in order to receive the payment. The letter of credit are mainly used in international trade transaction of huge amount where the customer, the supplier live in different countries. ठीक है, तो अभी हमने थोड़ी देर पहले एक सिमिलर टर्म पढ़ा था, ये उसी से मिलता जुलता है। अब देखो भाई, मान लीजिए एप्पल, अब एप्पल कहाँ की कंपनी है? यूएसए की। एप्पल एक इंडियन कंपनी माइक्रोमैक्स से टाई अप कर रही है, जो कि <laughs> असंभव है। एप्पल भला, आईफोन भला माइक्रोमैक्स से टाई अप क्यों करेगा बच्चों? लेकिन मान लो, अज्यूम कर लो ऐसा। और एप्पल ये कहता है, एप्पल जो है ये कहता है कि तुम हमारे फोन मैन्युफैक्चर करो, सारा कॉस्ट हम बियर करेंगे, तुम्हारा काम क्या होगा माइक्रोमैक्स, फोन को मैन्युफैक्चर करो। माइक्रोमैक्स कहता है ठीक है। अब एप्पल को एक हजार करोड़ रुपया माइक्रोमैक्स को देना है। अब एप्पल को भरोसा नहीं है माइक्रोमैक्स के ऊपर, तो इन दोनों के बीच में एक बैंक आ जाएगा, लेट से एसबीआई, क्योंकि अमाउंट बहुत बड़ा है। अब एसबीआई इस एप्पल कंपनी को भरोसा दिलाएगा कि माइक्रोमैक्स जेन्युइन है। कैसे भरोसा दिलाएगा? अब माइक्रोमैक्स एक कॉन्ट्रैक्ट का जो साइन हुआ होगा उसका ओरिजिनल कॉपी किसको देगा? एसबीआई को देगा। एसबीआई वो ओरिजिनल कॉपी से सामने वाले को प्रूफ कराएगा कि सब कुछ ठीक है, चिंता मत कीजिए।
तो अब एप्पल किस पे भरोसा कर रहा है? माइक्रोमैक्स पे थोड़ी भरोसा कर रहा है, एसबीआई पे भरोसा कर रहा है। तो अब एसबीआई क्या करेगा, एक लेटर ऑफ क्रेडिट इशू कर देगा कि कोई बात नहीं, माइक्रोमैक्स की गारंटी मैं लेता हूं और मैं आपको एक लेटर ऑफ क्रेडिट इशू करता हूं जिसमें मैं लिखता हूं कि अगर हजार करोड़ माइक्रोमैक्स नहीं दे पाया तो हम दे देंगे। अब एप्पल खुश, इसको कोई टेंशन नहीं है, यह माइक्रोमैक्स के साथ काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो यही काम होता है बच्चों लेटर ऑफ क्रेडिट का। इसका भी काम ट्रस्ट क्रिएट करना है। लॉक इन पीरियड क्या होता है? देखो कुछ समय के लिए अमाउंट को, जैसे आपने बोला कि भाई मैं तुमको इंटरेस्ट दूंगा, तुमने मुझे जो पैसा दिया है मैं उस पर इंटरेस्ट दूंगा, लेकिन तीन महीने के बाद देना शुरू करूंगा। तो ये तीन महीने का पीरियड आपने क्या करवा लिया, लॉक करवा लिया। तो इसको बच्चों लॉक इन पीरियड बोलते हैं। A guarantee given by the lender that there will be no change in the quoted mortgage rate for a specified period of time. जैसे ये जो तीन महीने का आपने लॉक कराया, इसमें आपने कहा कि देखो तीन महीने तक तो मैं दस परसेंट ही दूंगा, या छह महीने तक तो मैं दस परसेंट ही दूंगा, उसके बाद बड़ा घटा लेना, पर शुरू के छह परसेंट या तीन परसेंट में क्या करूंगा, दस परसेंट ही दूंगा, मैं इंटरेस्ट में कोई चेंज नहीं करवाऊंगा। तो आपने वो छह महीने के लिए उस इंटरेस्ट रेट को क्या करवा लिया बच्चों, लॉक करवा लिया। तो छह महीने का पीरियड क्या बोला जाएगा बच्चों, लॉक इन पीरियड। मॉर्टगेज क्या होता है? जब आप किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी को गिरवी रखते हो एज अ सिक्योरिटी, तो उसको मॉर्टगेज कहते हैं। ठीक है, जैसे आपने अपने घर के पेपर, ठीक है, या अपना लैंड, तो आप जमीन उठा करके थोड़ी दे दोगे, जमीन मूवेबल थोड़ी है बच्चों, लेकिन आपने इस लैंड के पेपर मुझे दिए और बोला सर पांच लाख का लोन दे दो, मैंने कहा ठीक है, तो मेरे पास इस जमीन के पेपर है, तो आपने उस प्रॉपर्टी को मुझे क्या कर दिया है, मॉर्टगेज कर दिया है। ठीक है, तो mortgage is a legal agreement between the lender and the borrower where real estate property is used as a collateral for loan. Collateral मतलब security. In order to secure the payment of the debt, according to mortgage agreement, the lender of the loan is authorized to confiscate the property. Confiscate मतलब जब्त करना। अब ड्यू डेट आया, मान लीजिए मैंने कहा था कि मुझे 20 जून को पैसे लौटा देना, 20 जून आया, आपका कुछ अता पता ही नहीं है, मैं बार बार आपसे मांग रहा हूं, आपको इंटीमेशन दे रहा हूं, चिट्ठियां भेज रहा हूं, कोर्ट से नोटिस भेज रहा हूं, आप कुछ जवाब ही नहीं दे रहे हो, तो मैं क्या करूंगा, अभी इस जमीन को बेच दूंगा। इसको बोलते हैं कन्फिस्केट करना। या तो जब्त कर लूंगा, अपने कब्जे में ले लूंगा, या बेच करके अपना पैसा रिकवर कर लूंगा। लेकिन ध्यान रहे कि अगर जमीन से 10 लाख आया तो मैं 5 लाख ही ले सकता हूं, एक्स्ट्रा 5 लाख मुझे आपको लौटाना पड़ेगा।
मैच्योरिटी क्या होती है भाई? आपने पांच साल के लिए एफडी कराया था, तो ये एफडी कब तोड़ सकते हो? पांच साल के बाद। ये पैसा कब निकाल सकते हो? पांच साल के बाद। तो ये पांच साल आपका क्या है? मैच्योरिटी पीरियड है। ये पांच साल आपका क्या है? मैच्योरिटी पीरियड है। तो the term maturity is used to indicate the end of an investment period of a fixed investment और security. After maturity the investor is repaid the invested amount along with the interest that has been accumulated. जो इंटरेस्ट एक्यूमुलेट हुआ है प्लस जो इंटरेस्ट एक्यूमुलेट हुआ है वो दोनों आपको रीपे करना पड़ेगा। जैसे कि एग्जांपल दिया हुआ है फिक्स्ड डिपॉजिट, मैंने भी आपको यही एग्जांपल दिया। मार्केट वैल्यू क्या होता है? देखो हर कंपनी का, हर ऑर्गेनाइजेशन का एक मार्केट वैल्यू होता है, हर प्रोडक्ट का एक मार्केट वैल्यू होता है, जो कैसे डिसाइड होता है? By the forces of demand and supply. भाई आपने एक जूता बनाया, एक शूज मैन्युफैक्चर किया पांच हजार में, पर इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी थी कि ये आज पंद्रह हजार का बिक रहा है। इतनी डिमांड आई, इतनी डिमांड आई कि आप उतनी सप्लाई ही नहीं कर पाए। रीजन, सॉरी, उसकी वजह से हुआ क्या, प्राइसेस हाई हो गए। तो आज इस जूते की वैल्यू बच्चों पांच हजार है या पंद्रह हजार है? आप कहोगे सर पंद्रह हजार है। एप्पल कंपनी जो है बच्चों, ये कई लाख करोड़ की कंपनी है, शायद दस लाख करोड़ से भी ऊपर की कंपनी है, वर्ल्ड की मोस्ट एक्सपेंसिव कंपनी है। लेकिन ये स्टार्ट हुई थी एक झोपड़ी में। लेकिन क्या उस समय मार्केट वैल्यू जो थी और जो आज मार्केट वैल्यू है ये सेम है? तो मार्केट वैल्यू डिसाइड करता है किसी भी कंपनी का, ऑर्गेनाइजेशन का, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, किसी सप्लाई का, प्रोडक्ट का नेटवर्थ। और वो कैसे डिसाइड होता है बच्चों? By forces of demand and supply. भाई ज्यादा डिमांड ज्यादा प्राइस, कम डिमांड कम प्राइस। तो market is the value is the value at which demand of the consumer occur at the supply manufacturer decide the price of the commodity or service. The market value is the equilibrium point on the supply and demand graph. जैसे ये देखो, ये डिमांड थी प्रोडक्ट की और ये प्रोडक्ट का सप्लाई था, तो ये आपका क्या हो गया, इक्विलिब्रियम प्राइस हो गया, जिसको क्या बोलेंगे कि ये मार्केट वैल्यू है। मान लीजिए ये प्राइस है, ये ओरिजिन है, ये क्वांटिटी है, यानी ओक्यू क्वांटिटी के लिए ओपी प्राइस क्या है, मार्केट वैल्यू है। ठीक है, तो ये अलग-अलग डिमांड फोर्सेस से डिसाइड होता है। ऑनलाइन बैंकिंग बता चुका हूं, जो इंटरनेट बैंकिंग वगैरह होती है वही ऑनलाइन बैंकिंग होती है बच्चों। ओवरड्राफ्ट देखो क्या होता है, देखो भाई याद करो चेक बाउंसिंग वाला केस, भाई आप एक बड़े व्यापारी हो, बड़े व्यापारी हो, बहुत सारा ट्रांजैक्शन आपके बैंक अकाउंट में होता है, आपको याद ही नहीं है कि अकाउंट में कितना पैसा है। अब आपने क्या किया, पाँच लाख का, आपने पाँच लाख का लोन जो है, सॉरी चेक जो है इशू कर दिया। बंदा चेक लेकर के बैंक में पहुँचा तो आपके अकाउंट में तीन ही लाख था। लेकिन बैंक भी चिंता में है, यार कभी ऐसा नहीं हुआ है, इनका तो चेक कभी बाउंस नहीं हुआ है, ये तो हमारे बड़े ही ट्रस्टेड, बड़े ही वैल्यूएबल कस्टमर है। अब अगर चेक बाउंस हो जाए बच्चों तो कितनी बदनामी होगी। सामने वाला कहेगा कि अच्छा मेरा चेक बाउंस किया है, इस चेक की कॉपी पेस्ट करा के पूरे मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करूँगा कि देखो इस आदमी पे भरोसा मत करो, ये तो बाउंस चेक इशू करता है। तो आपकी मार्केट में वैल्यू पे कितनी ज्यादा असर पड़ जाएगी। तो इसीलिए बैंक वहाँ पर ट्रस्ट के बेसिस पे ना ओवरड्राफ्ट करता है। ओवरड्राफ्ट मतलब आपके अकाउंट में तीन ही लाख है, पर बैंक अपने पास से दो लाख इसमें ऐड करके चेक को ऑनर कर देगा, मतलब डिसऑनर नहीं करके क्या करेगा, ऑनर कर देगा और आपको इंटीमेट कर देगा, आपको बता देगा कि भाई देखो ऐसा ऐसा हुआ था दो लाख रुपए, तो आप जल्दी से ये पैसा बैंक में क्या कराइए, जमा कराइए। तो मतलब जितना आपके खाते में पैसा है उससे ज्यादा पैसा निकाल लेना क्या होता है बच्चों, ओवर ड्राफ्ट होता है। ये आपके बैंक मैनेजर और आपके बीच का टाई अप होता है, इसका कोई लीगल रूल नहीं है, आरबीआई इसको गवर्न नहीं करता है। अगर आपने कल को ये दो लाख नहीं लौटाए ना तो बैंक कुछ कर नहीं पाएगा। तो वो मैनेजर ओवरड्राफ्ट जो है बहुत सोच समझ के इशू करता है। देखो, it is a cheque और rather an amount of cheque which is above the balance available in the account of the payer. ठीक है, तो वो क्या हो गया बच्चों, ओवरड्राफ्ट। पेई कौन होता है, जो पैसा देगा वो पेई होगा। पेयर होगा, सॉरी पेई वो हुआ जिसको पैसा मिलता है, पेयर वो होता है जो पैसा देता है। ठीक है, तो पेयर पेई को पैसा देगा और पेई पेयर से पैसा लेगा। पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर पिन क्या होता है बच्चों, आप एटीएम कार्ड जो आपके पास होता है उसका जो आप पिन डालते हो वही आपका पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर है, ताकि आप वो पिन डाल के क्या बताते हो कि मैं ही हूँ भाई, दिस इज मी। ठीक है, तो बैंक समझ जाता है अच्छा तुम हो, तुम्हारे खाते में इतना पैसा है, तुम इतना पैसा ले जाओ। तो इसको क्या बोलते हैं बच्चों, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर।
रेपो रेट ऑलरेडी बता चुका हूं मैं आपको कि आपका जो बैंक रेट होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है और रेपो रेट आपका शॉर्ट टर्म के लिए होता है। मतलब जो आरबीआई है वो कमर्शियल बैंकों को लोन देता है फॉर शॉर्ट पीरियड, और ये जनरली दो हफ्ते का होता है। ठीक है, चलो पढ़ देता हूं। The rate which bank borrow money from RBI against pledging और sale of government securities to RBI, मतलब कुछ सिक्योरिटी आप देते हो उसको रेपो रेट कहते हैं। तो रेपो रेट क्या है? शॉर्ट टर्म रीपर्चेज रेट है। रीपर्चेज रेट का मतलब ये होता है कि कल को जब आप सिक्योरिटी वापस लौटा दोगे तो आपको आपका पैसा भी वापस मिल जाएगा। ठीक है, तो ये एक शॉर्ट टर्म लोन है। On the other hand bank rate is long term measure, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। रिवर्स रेपो रेट है, it is the rate of interest offered by RBI when bank deposit their surplus funds with the RBI for short period, आपको ऑलरेडी बता दिया है। रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है बच्चों, अब उल्टा हो जाता है। अब आरबीआई कमर्शियल बैंकों को लोन नहीं देता है, कमर्शियल बैंक जो है वो लोन देता है आरबीआई को। लेकिन याद रखना कि रिवर्स रेपो रेट जो है ये भी शॉर्ट टर्म के लिए होता है और रिवर्स रेपो रेट हमेशा रेपो रेट से कम होगा। अगर रेपो रेट पांच परसेंट है तो रिवर्स रेपो रेट चार परसेंट हो सकता है। रिवर्स रेपो रेट हमेशा रेपो रेट से कम रखा जाता है। Smart cards, unlike debit and credit card with magnetic stripe, smart card possess a computer chip which is used for data storage वगैरह वगैरह। अब जैसे स्मार्ट कार्ड का एक आपको एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो आपका मेट्रो का कार्ड होता है वो आपका क्या है, एक तरह का स्मार्ट कार्ड है जिसमें एक स्पेसिफिक काइंड ऑफ चिप है, आप लगाते हो कंप्यूटर उसको एक्सेस कर लेता है। सिंडिकेटेड लोन क्या होता है, जब कुछ ग्रुप ऑफ बोरोवर मिलकर के लोन लेते हैं तो उसको सिंडिकेटेड लोन कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कि कोई सोसाइटी है, ठीक है, अब ये सोसाइटी जो है इसमें सौ परिवार रहते हैं, हंड्रेड फैमिली। अब इस सोसाइटी में सौ परिवार रहते हैं और ये सौ परिवार मिलकर डिसाइड करते हैं कि हमें सोसाइटी में एक जिम खोलना है। तो जिम खोलने के लिए तीस लाख रुपए की जरूरत है, तो ये बैंक में जाते हैं और ये सभी मिल करके बोलते हैं कि हम पूरी सोसाइटी आपको गारंटी देते हैं कि आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा, हम पूरी सोसाइटी मिलकर के आपसे लोन ले रहे हैं। तो जब ग्रुप ऑफ लोग बैंक से लोन लेते हैं, ठीक है, तो इसको बोलते हैं सिंडिकेटेड लोन। ठीक है, a very large loan extended by group of small banks to a single borrower, specially corporate borrower. लेकिन यहां थोड़ा रिवर्स ऑर्डर में दिया है, उल्टा दिया हुआ है बच्चों। ठीक है, जैसे कि देखो, इसका मैं आपको ना एक अच्छा एग्जांपल देके समझाता हूं। भाई एक बैंक है, बंधन बैंक।
अब ये छोटा सा बैंक है, बहुत बड़ा बैंक नहीं है, ऑल्दो ये बैंक धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन आज के समय में ये एक छोटा सा बैंक है, बंधन बैंक। अब बंधन बैंक से आपने कितना लोन डिमांड कर दिया? एक हजार करोड़। अब ये बंधन बैंक जो है कहाँ से दे पाए एक हजार करोड़ लोन? लेकिन बंधन बैंक को दिख रहा है यार प्रोजेक्ट बड़ा अच्छा है, अगर ये लोन मैं कहीं से अरेंज करवा दूं तो कल को मुझे भी बहुत सारा फायदा हो सकता है। तो इसने और भी दूसरे दूसरे स्मॉल बैंक्स को टारगेट किया, ठीक है, जैसे क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक को टारगेट कर लिया, आ, और भी छोटे मोटे बैंक्स हैं, तुम्हारा वो यूपीएल बैंक, इस तरह के कुछ कुछ बैंकों को टारगेट कर लिया, ठीक है। और सबने, सब छोटे छोटे बैंकों ने मिल करके एक हजार करोड़ का लोन क्या कर दिया, एक सिंगल प्रोड्यूसर को, एक सिंगल फर्म को फाइनेंस कर दिया। मतलब कल को जब इंटरेस्ट आएगा तो सब आपस में बांट लेंगे, ठीक है, सेब कटेगा सब में बटेगा। तो इसको बोलते हैं सिंडिकेटेड लोन। जब बहुत सारे छोटे छोटे लोन, छोटे छोटे बैंक मिल करके एक बड़ा लोन देते हैं किसी फर्म, किसी ऑर्गेनाइजेशन को बच्चों, तो उसको बोलते हैं सिंडिकेटेड लोन। अब देखिए अ वेरी लार्ज लोन, अब लार्ज लोन है तभी तो उन सबको इकट्ठा होना पड़ गया। Extended by a group of small banks to a single borrower, specially corporate borrower. Corporate मतलब कोई बड़ी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन है ना, वही तो इतना बड़ा लोन लेगी। In most cases of syndicate loan there will be a lead bank. अब बंधन बैंक क्या था? लीड बैंक था, जो दूसरे छोटे छोटे बैंकों को इनकरेज कर रहा था ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। तो which provides a part of the loan and syndicates the balance amount to the other bank. Time deposit क्या होता है बच्चों? टाइम डिपॉजिट वो डिपॉजिट होता है जो आप कुछ टाइम के लिए फिक्स करते हो। तो जैसे आपका फिक्स डिपॉजिट क्या था बच्चों? टाइम डिपॉजिट था। जब वो टाइम आएगा तभी आप वो पैसा विड्रॉ कर पाओगे। वैल्यू एट रिस्क क्या होता है बच्चों? तो sum of the portion of value that is stake of a subject to loss from a variant in prevalent interest rate. मतलब आप कुछ इंटरेस्ट रेट पे अपना सामान लॉन्च करते हो पर आपको डर है कि कभी भी नुकसान हो सकता है, ठीक है। जैसे आपने कोई प्रोडक्ट लॉन्च किया है दस परसेंट, लेकिन आपको डर लग रहा है कि कल को मार्केट बदल के आठ परसेंट हो सकता है, नौ परसेंट हो सकता है, तो यानी दस परसेंट आपका रिस्क पे ही तो है, कुछ भी हो सकता है, फायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है। होलसेल बैंकिंग क्या होती है? देखो, जैसे आप क्या होता है, एक ही बैंक से बहुत सारी फैसिलिटीज ले रहे हो। जैसे सेम बैंक में आपका करंट अकाउंट भी है, सेम बैंक में आपका फिक्स्ड अकाउंट भी है, सेम बैंक बैंक में आपका सेविंग अकाउंट भी है, सेम बैंक आपका शेयर डिबेंचर का काम देख रहा है, सारा का सारा काम एक ही बैंक कर रहा है। तो भाई बैंक आपसे इतना पैसा कमा रहा है तो आप बैंक से कहोगे ना, ठीक है, कि कुछ डिस्काउंट दो भाई, सस्ते दाम पे दो, तो बैंक कहेगा क्यों चिंता करते हो, हम तुमको होलसेल बैंकिंग देंगे। मतलब जितना इंटरेस्ट हम दूसरे लोगों से चार्ज करते हैं अपनी सर्विसेज देने के लिए, उससे हम बहुत कम आपसे चार्ज करेंगे, हम आपको होलसेल रेट पे सुविधा देंगे। जैसे आपको पता होगा कि लोगों को प्रिविलेज्ड बैंकिंग मिलती है। अब प्रिविलेज्ड बैंकिंग क्या होती है, जैसे अगर आप बहुत बड़े अकाउंट होल्डर हैं, ठीक है, आप बहुत बड़े अकाउंट होल्डर हैं, तो बैंक, आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, बैंक का स्टाफ आपके घर आता है हर काम के लिए, ठीक है। जीरो बैलेंस अकाउंट क्या होता है भाई, नॉर्मली सरकारी बैंकों में खुलता है सेविंग अकाउंट, जिसमें आपका अकाउंट तो रहेगा पर जरूरी नहीं है कि आप उसमें कोई बैलेंस रखें। जीरो डाउन पेमेंट मॉर्टगेज क्या होता है, जीरो डाउन पेमेंट मॉर्टगेज का मतलब होता है सामान ले जाओ पर कुछ भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप नॉर्मली एक टीवी लेने गए, टीवी था एक लाख का, ठीक है, एक लाख का टीवी था, तो दस महीने का ईएमआई बना दस हजार ईच। तो नॉर्मली क्या होता है बच्चों कि पूरा का पूरा अमाउंट का लोन नहीं बनता है, आपको इसमें से बीस हजार तीस हजार कुछ डाउन पेमेंट करना पड़ता है, बचा हुआ अमाउंट जैसे सत्तर हजार का क्या बनेगा, ईएमआई बन जाता है। लेकिन यहाँ आपको सुविधा की गई कि कुछ भी डाउन पेमेंट मत करो, ये जो दस हजार का तुम्हारा हर महीना बिल आ रहा है बस इतना ही पे करो। तो यानी डाउन पेमेंट आपने कुछ भी नहीं किया, आपने केवल क्या किया, फिक्स्ड मॉर्टगेज अमाउंट का इंस्टॉलमेंट पे किया है, ठीक है। तो इसको क्या बोलोगे बच्चों, zero down payment. Type of mortgage given to buyer who does not make any down payment while borrowing. The mortgage buyer borrows the amount, the entire purchase price. Jan Dhan account में क्या था, आप कुछ भी अमाउंट डाल करके अकाउंट चालू करवा लीजिए, कुछ भी डाउन पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। अब बैंकिंग टर्मिनोलॉजी बच्चों खत्म हो गई, अब बचा अदर बिजनेस टर्मिनोलॉजीज, ठीक है, अदर बिजनेस टर्मिनोलॉजीज। एक सेकंड देना बच्चों मुझे बस।
हाँ, अब देखो, अब कुछ नहीं है। एक्विजिशन क्या होता है? एक कंपनी दूसरे कंपनी को, बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को अपना हिस्सा बना लेती है, ओवर पावर कर लेती है, इसको कहते हैं एक्विजिशन। ठीक है, बड़ी कंपनी छोटी कंपनी का कंट्रोल ले लेती है, इसको कहते हैं acquisition. When one organization take over the take over the other organization and control all its business operation, it is known as acquisition. In this process of acquisition, one financially strong organization overpower the weaker one. जैसे रिलायंस ने किसी छोटे कंपनी, लेट्स से कोई एक्स कंपनी है, छोटी सी कंपनी थी, रिलायंस ने कहा आ जाओ यार, तुमसे नहीं हो पा रहा है, तुम लॉस में हो, हम तुमको एक्वायर कर लेते हैं। ठीक है, जैसे आपको पता होगा बायजूस ने आकाश को एक्वायर कर लिया, ठीक है, आकाश को खरीद लिया बायजूस ने। बैंकरप्सी क्या होता है? जब आपके एसेट से ज्यादा आपकी लाइबिलिटी हो, मतलब आपका जमीन जायदाद धन दौलत पैसा कौड़ी हाथ में की घड़ी, घर में की किताबें सब कुछ मिला करके आपका बन रहा है दस लाख, पर आपके ऊपर लोन है बीस लाख, मतलब आप क्या हो चुके हो, बैंक रप्ट हो चुके हो। मतलब आपके एसेट कितने हैं बच्चों, दस लाख है, पर आपकी लाइबिलिटी क्या है बच्चों, बीस लाख है। Your assets are lesser than your liabilities, means you are bankrupt. तो bankruptcy refers to economic insolvency where the person asset are liquidated. Liquidated मतलब बेच देना। To pay off all liabilities with the help of bankruptcy trust और कोर्ट ऑफ लॉ। अब आप उसको घोषित करवा सकते हो कोर्ट वगैरह के थ्रू कि भाई ये सामने वाला बंदा क्या हो चुका है, बैंकरप्ट हो चुका है। अब कोर्ट के थ्रू बैंकरप्सी घोषित कराना क्यों जरूरी है बच्चों, क्योंकि वो बैंकरप्ट हो चुका है, तो कोर्ट के नजर में पता चल जाएगा ना, तो कोर्ट बता देगी दुनिया को कि ये बैंकरप्ट हो गया, इसको कोई लोन वगैरह मत देना, नहीं तो ये चुका नहीं पाएगा, तो दूसरे लोग सेफ हो जाए। इसीलिए सामने वाले व्यक्ति को लीगली बैंकरप्ट घोषित करवाना जरूरी होता है। बॉटम लाइन क्या होता है, देखो हर अलग-अलग जगह पे अलग-अलग बॉटम लाइन होता है। बीसीके में बॉटम लाइन क्या है, देखिए, it may be defined as firm income after all expenses have been deducted from the revenues. भाई आपको रेवेन्यू आया, बेचने के बाद जो पैसा आया वो आपके पास एक लाख आया, पर आपके जेब से जो कॉस्ट लगा था वो नब्बे हजार का कॉस्ट ही लग गया था, तो आपने प्रॉफिट कितना कमाया, दस हजार। तो ये दस हजार आपका क्या है, बॉटम लाइन है। मतलब आपको इसके लिए मेहनत करने की जरूरत है, इसके लिए नहीं। ठीक है, तो दीज एक्सपेंसेस जैसे interest charge, paid loan, general, ये सब, तो जो नेट प्रॉफिट आता है owner of the firm in today's context, firm's performance is evaluated not on the basis of such an economic performance as net profit alone, but also on the basis of contribution to the community. जैसे आप ठीक है, आपका दस हजार नेट प्रॉफिट है, लेकिन ये भी आपका देखा जाएगा कि भाई नब्बे हजार का कॉस्ट कैसे आया, तो आप कहोगे कि जी हमने अपने लोगों को अच्छी सैलरी दी, हमने समाज का भी ध्यान रखा, हमने अपने क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, इस वजह से हमारा बॉटम लाइन कितना नजर आ रहा है, दस हजार नजर आ रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट क्या होता है बच्चों, बॉटम लाइन। बिजनेस इन्वायरमेंट आप पढ़ चुके हो chapter, external environment, internal environment, sum total of PESTEL, political, economic, social, technological, ठीक है, इकोनॉमिकल, ठीक है। अब आइए, बिजनेस फैसिलिटेटर वो होते हैं जो बिजनेस को आगे ले जाने में मदद करते हैं, ठीक है, वो बिजनेस फैसिलिटेटर होते हैं। Corporate form of business organisation क्या होती है, जितनी भी कंपनीज होती हैं जिनका सेपरेट लीगल एंटिटी होता है बच्चों, आपने पढ़ा होगा कॉन्ट्रैक्ट में सेपरेट लीगल एंटिटी, आप जानते होंगे सेपरेट लीगल एंटिटी क्या होता है। सेपरेट कंपनी और उसके ओनर क्या है, दो अलग अलग बातें हैं। कॉर्पोरेट व्हील होता है कि नहीं बच्चों, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना, तो जो भी कॉर्पोरेट फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या होगा, जहां पे सेपरेट लीगल एंटिटी होगा, जहां पे उसके ओनर, ठीक है, वो डिस्टिंक्ट होंगे कंपनी से, ठीक है, आर्टिफिशियल पर्सन होगा, जैसे कंपनी क्या है बच्चों, एक बेस्ट एग्जाम्पल है। कॉर्पोरेट गवर्नेंस क्या होता है भाई, कॉर्पोरेट कंपनीज को अच्छी तरीके से मैनेज किया जाए उसको कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहते हैं। जैसे कि आप लॉ का सही से पालन कर रहे हैं, आप अपने लोगों को सही सामान प्रोवाइड कर रहे हैं, आपने अपने यहाँ का वर्क इन्वायरमेंट बहुत अच्छा कर रखा है, तो इसको कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहते हैं। अब तीन सेंस में दिया हुआ है corporate governance. The board of director who appoint oversee reward the management team. भाई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है मैनेजमेंट टीम को अप्रिशिएट कर रहा है, रिवॉर्ड दे रहा है। क्यों? क्योंकि वो प्रोत्साहित करना चाहता है ताकि लोग इनकरेज हो। तो ये भी क्या है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस हुआ। इंडिपेंडेंटली अपने अकाउंट का ऑडिट करवा रहा है, खुद ही बोल रहा है कि आइए मेरे अकाउंट चेक कीजिए, मेरे अकाउंट्स में किसी तरह का कोई फ्रॉड नहीं है। इससे समाज में एक अच्छा मैसेज पहुंचेगा, ठीक है, ये भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस हुआ। Reporting of the performance to the market, stock exchange and business media, all these are example of the system of corporate governance. ठीक है, आप सब कुछ मीडिया को बताते हो, कुछ भी छुपाते नहीं हो, सब ट्रांसपेरेंट है आपके यहाँ। इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स क्या होता है, जितनी भी डिजिटल मार्केटिंग होती है बच्चों, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, स्नैपडील, आज तो मैक्सिमम चीजें आपको ऑनलाइन मिल रही हैं। तो जितना भी सामान आप ऑनलाइन खरीदते हो बच्चों, वो सब क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स है, इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस है, ठीक है। It broadly refers to the internet and mobile telephone based application for conducting business and commerce. आज जो आप हमारी क्लासेस ले रहे हो, देख पा रहे हो, ये भी क्या है, एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स है। कहाँ फेस टू फेस पढ़ रहे हो, The latter more precisely is known as mobile commerce. Mobile commerce बोलते हो। Not only pure e commerce business Amazon but also include such business e marketing, internet marketing, जो भी आप मार्केटिंग वगैरह करते हो। Typical e commerce retailing will have an order placement, tracking, delivery, सब कुछ होता है। ठीक है भाई, आप फ्लिपकार्ट सामान खरीदते हो तो ट्रैक करते हो ना ऑर्डर। इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग क्या होती है? आज आपको कुछ भी फाइल करना है, जैसे आपने सुना होगा कि लोग अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, तो वो इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जा करके, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे जा करके उसमें सब कुछ आता है, वो फाइल कर देते हैं कि जी हमारी ये कमाई थी, हमने इतना टैक्स पे किया, ये लीजिए। तो आपको फिजिकली जाके कहाँ फाइल करना पड़ रहा है, आपको पेपर फॉर्म में जाके कहाँ फाइल करना पड़ रहा है, आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में बड़े मजे से फाइल कर दे रहे हो। ठीक है, आप अपना फॉर्म भर देते हो इलेक्ट्रॉनिकली। पहले क्या होता था, आप फिजिकल फॉर्म खरीदते थे, उसको पोस्ट करते थे, फिजिकल फॉर्म खरीदते थे और उसको पोस्ट करते थे। तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग है। Globalization, integration of world economy with domestic economy. विदेशी कंपनी आके आपके यहाँ सामान बेच सकती है, आप विदेशी कंपनियों में, विदेशी देशों में जाके सामान बेच सकते हो, वो ग्लोबलाइजेशन है बच्चों। It is system process of removing the barrier of international trade. ठीक है, जितना भी आइए आप अपना सामान यहाँ बेचिए। आईफोन कैसे खरीद पा रहे हो? Because of globalization, international trade वगैरह, सब बच्चे वाला कॉन्सेप्ट है, आपने जरूर इसे पढ़ा होगा। गुडविल क्या होता है बच्चों? गुडविल भी आप जानते होगे, अकाउंटेंसी में आपने गुडविल पढ़ा होगा। हर एक फर्म का, ऑर्गेनाइजेशन का, इवन हर एक व्यक्ति का एक रेपुटेशन होता है। वो रेपुटेशन क्या होता है बच्चों? वो उसका गुडविल होता है। भाई आपके पिताजी को दस लोग, बीस लोग, पचास लोग जानते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, तो वो उनका क्या है? गुडविल है। अकाउंटेंसी में गुडविल क्या होता है कि जो आप वैल्यू क्रिएट करते हो, अपने ब्रांड की एक कीमत तय करते हो, वो आपका क्या, आपने अपनी मेहनत से एक नाम बनाया, वो आपका क्या है बच्चों? गुडविल है। तो goodwill is accounting in difference between what company pays and when buys the asset of another company and book value of those asset. Sometime real goodwill is a company's good reputation, loyalty of customer and so on. जैसे आपका कस्टमर भले सामान नहीं खरीदेगा पर खरीदेगा तो आप ही से खरीदेगा, तो ये क्या शो कर रहा है? कस्टमर इतना लॉयल है कि आपने उसको इतना अच्छा सर्विस प्रोवाइड किया है कि वो दूसरे सामान लेने कंपनी के बारे में सोच ही नहीं रहा है, तो ये गुडविल होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर, भाई जितने इंफ्रास्ट्रक्चर बचपन से पढ़ते आए हो, लैंड, बिल्डिंग, सप्लाई, एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ये सब मिला दो तो क्या है बच्चों? इंफ्रास्ट्रक्चर है। ज्वाइंट प्रोडक्ट और बाई प्रोडक्ट क्या होता है? जैसे देखो भाई, आपका एक दिन मन किया, आपने अपने दोस्त से कहा कि यार मुझे ना स्टॉक मार्केट के बारे में सीखना है, आपके दोस्त ने कहा सीख ले। फिर आपने एक दिन कहा कि मुझे ना अकाउंट्स के बारे में सीखना है, तो आपके दोस्त ने कहा सीख ले। ठीक है, आपके दोस्त ने कहा हाँ भाई जाना सीख, क्या दिक्कत है। फिर आप अपने दोस्त को एक दिन कहते हो कि मुझे फाइनेंस के बारे में भी सीखना है। आपका दोस्त कहता है सीख ले। फिर आप एक दिन उसे कहते हो कि मुझे लॉज के बारे में भी सीखना है। आपका दोस्त कहता है सीख ले। फिर आप उसको जाते हो और कहते हो मुझे कॉर्पोरेट गवर्नेंस भी सीखना है। आपका दोस्त कहता है यार तू एक काम करना, ये अलग अलग जो करेगा तू सीए कर ले। तू क्या कर ले, सीए कर ले। तो आप कहोगे सीए करने से क्या होगा, अगर तू सीए करेगा तो ये पाँचों चीजें उसमें अपने आप कवर हो जाएँगी। तो बच्चों ये देखो सीए अपने आप में क्या हो गया, एक ज्वाइंट प्रोडक्ट हो गया, और ये सीए के क्या हो गए, बाई प्रोडक्ट हो गए। ठीक है, उसी तरह देखो ज्वाइंट प्रोडक्ट जैसे भाई क्रूड ऑयल जो होता है बच्चों, कीचड़ के फॉर्म में ऑयल होता है। ऐसा नहीं कि वो मूवी में दिखाता है कि जमीन में मारा और तेल निकल गया, <laughs> ऐसा नहीं होता है। क्रूड ऑयल होता है बच्चों, कीचड़ की तरह। तो जब उसको पहली बार प्यूरिफाई किया जाता है तो उसमें से केरोसिन ऑयल निकलता है, जिसको मिट्टी का तेल कहते हैं। इसको और प्यूरिफाई किया जाता है तो डीजल निकलता है। इसको और प्यूरिफाई किया जाता है तो पेट्रोल निकलता है। इसको और प्यूरिफाई किया जाता है तो व्हाइट पेट्रोल निकलता है। व्हाइट पेट्रोल जो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ पेट्रोल होता है बच्चों, जो एरोप्लेन वगैरह में डलता है। तो ये क्रूड ऑयल अपने आप में क्या हो गया, एक ज्वाइंट प्रोडक्ट है। और ये जो अलग अलग प्रोडक्ट इससे निकल रहे हैं, ये इसके क्या है, बाई प्रोडक्ट है। आप सीए बन जाओ, पैसा तो बाई प्रोडक्ट है, पैसा तो अपने आप आपके पीछे आ जाएगा। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट होता है ज्वाइंट प्रोडक्ट का और बाई प्रोडक्ट का। तो देखिए joint product represent two or more product separated in the course of the same processing operation, usually requiring further processing, each product being in such proportion that no single product can be designed as a major product. For example, oil industry में gas line, fuel, lubricant, paraffin, ये सब क्या है बच्चों, बाई प्रोडक्ट है। Product recovered from material discovered, ये सब क्या है बच्चों, जैसे आप जितना भी क्रीम लगाते हो अपने चेहरे पे, वो मैक्सिमम में पेट्रोल होता है, वो उसी में से निकाल के आपके चेहरे पे पोत दिया जाता है, आप समझते हो वाह हम तो सुंदर हो गए। ठीक है, तो product emerge as a result of operation of another product use for scrap waste material, for example molasses in sugar industry. ठीक है, अब जैसे कि अगर आप चीनी बनाओगे तो मोलासेस, उसका जो गंध है वो बाहर आएगा, वो उसका क्या है, बाई प्रोडक्ट है, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते हो। लिबरलाइजेशन आप सभी जानते हो कि न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई 1991 में, और पहले बिजनेस वगैरह करने के लिए आपको सरकार से परमिशन लेनी पड़ती थी। लिबरलाइजेशन आया तो उसने वो सारे परमिशन को रिमूव कर दिया, बिजनेस फ्री हो गया। अब आप अपने कुछ आठ इंडस्ट्रीज को छोड़ करके, जैसे कि लीकर, शराब हो गया, पटाखे, बॉम्ब, दवाइयाँ, इनको छोड़ करके नेचुरल रिसोर्स, इनको छोड़ के आप कोई भी बिजनेस कर सकते हो, सरकार से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। That is liberalisation. पढ़ लेना अब इसमें क्या बच्चों वाला है, पढ़ाऊं। लॉजिस्टिक जो कुरियर होता है बच्चों उसको लॉजिस्टिक कहते हैं। तो जितने भी ई कॉमर्स साइट हैं, ब्लू डार्ट, ठीक है, डिलीवरी, फिर तुम्हारा डीटीडीसी, ये सब क्या है बच्चों, लॉजिस्टिक है। तो सर आप इसको डिलीवरी बोल करके ना बोल के लॉजिस्टिक क्यों कह रहे हो? क्यों? क्योंकि जब ये कमर्शियल टर्मिनोलॉजी में बच्चों यूज होता है ना तो इसको लॉजिस्टिक कहा जाता है। जैसे मिंत्रा अगर आपको कुछ डिलीवरी करेगा ना तो आप देखेंगे उस पर लिखा होता है मिंत्रा लॉजिस्टिक से डिलीवरी होगी, यानी मिंत्रा का अपना खुद का कुरियर पार्टनर है जो आपके यहाँ आकर के सामान पहुंचा करके जाएगा। ठीक है, मर्जर आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, मिशन ऑलरेडी हो चुका है, पेस्टल हम बता ही चुके हैं। बिजनेस इन्वायरमेंट का कॉन्सेप्ट होता है political, economical, social, technological, legal. ठीक है, आप लोगों ने निश्चित रूप से बिजनेस इन्वायरमेंट में इसको पढ़ा ही होगा। प्राइवेटाइजेशन आप जानते हो, जब गवर्नमेंट कंपनी अपना ओनरशिप राइट किसी प्राइवेट कंपनी को दे दे, देखो कंपनी का हंड्रेड परसेंट शेयर है तो इक्यावन परसेंट इसका मेजॉरिटी शेयर हुआ और उनचास परसेंट इसका क्या हुआ बच्चों, माइनॉरिटी शेयर। तो अगर कोई प्राइवेट कंपनी, सॉरी, अगर कोई गवर्नमेंट कंपनी अपना इक्यावन परसेंट और मोर शेयर किसी प्राइवेट फर्म को दे दे तो वो डिसीजन मेकिंग भी तो दे गई, तो इसको क्या बोलते हैं बच्चों, प्राइवेटाइजेशन बोलते हैं। फिर आइए proprietary form of business, sole proprietor, जहां पर बच्चों बिजनेस और पर्सन सेम होता है, सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट नहीं होता है, जहां सेम व्यक्ति होता है वही मालिक होता है, वही रिस्क टेकर होता है, वो अपने रिस्क को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता है। तो यहाँ पे जो भी लाइबिलिटी होगी इसकी अनलिमिटेड होगी, कल को कोई कर जाएगा तो इसका जमीन जायदाद भी बेचा जा सकता है। तो इस तरह का फॉर्म ऑफ बिजनेस क्या होता है, proprietary form of business organisation. तो these are the form of business organisation where the law does not distinguish between business as separate entity. Consequently, the liabilities of the business are considered as personal liabilities of the owner. मतलब आप अपनी शेयर, शेयर होल्डर हो तो लाइबिलिटी तो बढ़ जाएगी ना, कंपनी में सौ शेयर होल्डर है, सबके ऊपर एक एक लाख गिर गया, लाइबिलिटी क्या हो गई, डिस्ट्रीब्यूट हो गई। पर आप प्रोपराइटर हो, अकेले हो, तो आप ही के ऊपर सारी लाइबिलिटी आएगी। ठीक है, तो ये होता है बच्चों proprietary form of business. Return and risk, भाई जब भी आप कोई इन्वेस्टमेंट करोगे तो आप उसमें देखोगे कि आप जितना रिस्क ले रहे हो क्या उतना रिटर्न है। एक लाख रुपया लगा रहे हो सौ रुपया रिटर्न आ रहा है। ये बताओ कि एक लाख तो बहुत बड़ा रिस्क हो गया सौ रुपए के सामने। हाँ लेकिन एक लाख लगा रहे हो पर बीस हजार रिटर्न आ सकता है, एक लाख बीस हजार वापसी में आ सकता है। तो आप भाई रिटर्न और रिस्क दोनों देखते हो जब भी आप कोई क्या करते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो। There are two sides of the business outcome, particularly for its owners and generally for own investment. Individual and business invest their resource in expectation of return or reward that may be simply called profit. However, these expectation may not always realize in fully. ठीक है, क्योंकि आप जितना प्रॉफिट सोच के बैठे हो, हो सकता है उतना प्रॉफिट आपको ना मिले। अब ये सब पढ़ लीजिएगा, कुछ नहीं है इसमें। सस्टेनेबल डेवलपमेंट वो होता है कि भाई तरक्की कीजिए, अच्छी बात है, पर ऐसे तरक्की कीजिए कि भाई इन्वायरमेंट को नुकसान मत पहुंचाइए। पढ़ लीजिएगा, कुछ भी नहीं है। टर्म इंश्योरेंस होता है जो कुछ समय के लिए फिक्स हो जाता है। It is the insurance for a certain time of period which provide for no deferral to the insured individual excluding losses during the period becomes null option in the expiration. भाई आपने एक इंश्योरेंस लिया, इंश्योरेंस था दस साल का, मतलब दस साल में अगर आग लग जाए, फायर इंश्योरेंस लिया था आपने, तो दस साल में अगर आग ही नहीं लगी बच्चों, और आप हर महीने दस हजार का इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते थे, तो आप थोड़ी कहोगे सामने वाले से कि भाई देख मैंने तो हर महीने तुमको दस हजार दिया, पर मुझे बदले में क्या मिला, मेरे कुछ पैसे लौटा दो। तो इंश्योरर कहेगा भाई आग लगती तो पूरा तेरा जितना लॉस हुआ है सब मैं बियर करता, है ना, लेकिन यहाँ पर मैं क्यों बियर करूँ, ये तो टर्म इंश्योरेंस था, अब दस साल खत्म, पैसा तुम्हारा खत्म, अब इसको रिन्यू करवा लो और दस साल के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रिपल बॉटम लाइन एक फिलोसफी होती है जिसमें प्रॉफिट, पीपल और प्लैनेट तीनों को ध्यान में रखा जाता है बच्चों। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी किस पे बेस्ड है, ट्रिपल बॉटम लाइन में, मतलब प्रॉफिट कमाइए पर लोगों को नुकसान मत पहुंचाइए, प्लैनेट को नुकसान मत पहुंचाइए। ये क्या है, ट्रिपल बॉटम लाइन है, एक फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट है कि देखो आप बिजनेस कर रहे हो, आप समाज का हिस्सा हो, तो समाज को नुकसान पहुँचा के बिजनेस मत करो, ठीक है। इसको triple bottom, triple bottom line क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसमें तीन बातों को ध्यान में रखा जाता है, प्रॉफिट, पीपल एंड प्लैनेट। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ही सपोर्ट करता है। टर्न अराउंड क्या होता है, देखो turn around company must identify problem, consider change, develop, implement problem solving strategy. भाई कंपनी लॉस में जा रही है, अब कंपनी लॉस में जा रही है, क्यों लॉस में जा रही है, तो उसको अपने आसपास सबसे पहले देखना चाहिए कि क्या कारण है। तो उसको पता चला कि उसने अच्छे ना स्टाफ नहीं रखे हैं, तो वो स्टाफ पे क्या करेगी, मेहनत करेगी, स्टाफ को चेंज करेगी। तो ये क्या हुआ बच्चों, टर्न अराउंड। अपने आसपास देखिए क्या कमी है।
विजन, आप फ्यूचर में अपने आप को कहाँ देख पा रहे हो, ये आपका विजन होता है। देखो मिशन होता है आप कहाँ पहुँचना चाहते हो, विजन होता है जो आप कहाँ अपने आप को देख रहे हो। होल लाइफ इंश्योरेंस, भाई जिंदगी भर के लिए आप इंश्योरेंस ले लेते हो मरने तक, जब तक आप मरोगे नहीं तब तक इंश्योरेंस चलता रहेगा। लो भैया चैप्टर हो गया आपका समाप्त। ठीक है, अब सारे कॉन्सेप्ट खत्म हो गए बच्चों, बाकी कोई डाउट वगैरह हो तो मैं तो हूं ही आपके साथ। ठीक है, चलिए अब सेशन को एंड कर देते हैं।